नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल and welcome to Magnet Brains, India's best online learning platform, जहां आपको मिलता है किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक का सारा education absolutely free of cost. Students, आपको भलीभांति पता है, आपको अच्छे से पता है कि Magnet Brains न सिर्फ आपको बोर्ड एग्जाम की तैयारी करवाता है बल्कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, ओलंपियाड्स और आपके होलिस्टिक ग्रोथ के लिए आपको सारा कंटेंट प्रोवाइड कराता है एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। और अब हमारे सारे कंटेंट को हमारे यूट्यूब चैनल या फिर हमारी वेबसाइट या फिर हमारी ऐप के माध्यम से कभी भी कितनी भी बार किसी भी सेशन को देख सकते हैं, अगेन बिना कुछ भी पे किए। सो स्टूडेंट्स, आपको पता है कि हमने इस सेशन के पहले आपको एक ओवरव्यू सेशन डिलीवर किया था, जहां पे हमने आपको बताया था कि हमारी अप्रोच क्या रहने वाली है और किस तरीके से हम इस पूरे सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। कक्षा दसवीं की सबसे इंपॉर्टेंट किताब मैथ्स के अगर मैं लिहाज से कहूं तो वो है एनसीईआरटी। तो हमारा पूरा फोकस रहेगा कि इन सारे सेशंस में हम एनसीईआरटी को कवर करते हुए आपके बोर्ड्स की तैयारी एकदम मजबूत करवा दें। ठीक है, एक बार एनसीईआरटी हो जाएगी उसके बाद आप जो भी प्राइवेट पब्लिकेशन सॉल्व करना चाहते हैं उसको मैं बिल्कुल आपको मोटिवेट करूंगा कि बिल्कुल उसे सॉल्व करें, लेकिन सर्वप्रथम एनसीईआरटी सॉल्व करना जरूरी है, चाहे आप स्टैंडर्ड पेपर दे रहे हो चाहे बेसिक दे रहे हो, क्योंकि दोनों ही पेपर्स में कॉन्सेप्ट तो सेम ही लगने, बस खाली लेवल ऑफ एप्लीकेशन चेंज हो जाता है, बाकी कॉन्सेप्ट तो सेम ही रहते हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं हमारी दसवीं कक्षा का मैथमेटिक्स का सबसे पहला चैप्टर जिसका नाम है real numbers. इसका जो रैशनलाइज पोर्शन है, मतलब जो कम किया हुआ पोर्शन है, उसके हिसाब से आपको जो euclids division lemma है वो नहीं पढ़ना है, और एक और कॉन्सेप्ट which is about irrational numbers जो कि आपको नहीं पढ़ना है। तो वो चीजें हम इन सेशंस में कवर नहीं करेंगे, बाकी पूरा आपको यहाँ पे पढ़ाया जाएगा। हाँ, लेकिन जब हम पढ़ेंगे तो मैं इतना ध्यान रखूं कि एटलीस्ट आपको पता होना चाहिए कि euclid division lemma है क्या। कल को आप जब हायर क्लासेस में जाएं तो कोई आपको ये ना बोले कि अरे ये चीज आपने पढ़ी ही नहीं है, तो एटलीस्ट बेसिक कॉन्सेप्ट तो पता हो, इसका हम बिल्कुल ध्यान रखेंगे। हाँ, detailed question solving, detailed understanding develop शायद ना करें। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन। जैसा कि हमने कहा था एनसीईआरटी से शुरू करेंगे। बिल्कुल देखो एनसीईआरटी का शब्द शब्द यहाँ पे आपको दिखेगा, कोई भी चीज मिसिंग नहीं रहेगी, इसका हम बिल्कुल ध्यान रख रहे हैं, आप टेंशन ना लें। अगर आपने यहां पे पूरा फोकस करके कॉन्सेंट्रेट करके पढ़ लिया तो फिर आपकी एनसीईआरटी निपट गई, इसकी गारंटी मैं दे रहा हूं। ठीक है, बाकी आगे जो आपको पढ़ना हो वो आपकी मर्जी है। चलो, कक्षा नवी में हमने पढ़ा है, क्लास नाइन्थ में we have you have begun your explanation of the world of real numbers. Real numbers से आपका जो पहला इंटरेक्शन हुआ था, real numbers के बारे में आपने सबसे पहले कब पढ़ा था? कक्षा नाइन्थ में, क्लास नाइन्थ में, जहां पे आपने real numbers की डेफिनेशन भी पढ़ी थी, याद है? P by Q form होना चाहिए, P and Q को प्राइम होना चाहिए, Q not equal to zero होना चाहिए। तब आप पढ़ते हैं Real numbers, rational numbers, irrational numbers, वो सारी डेफिनेशंस आप पढ़ते हैं। जो मैंने अभी डेफिनेशन बोली वो किसकी थी, वो थी रैशनल नंबर्स की। तो वो सब आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, कहाँ पे, क्लास नाइन्थ में। उसके अलावा आपने क्या पढ़ा, ऑब्वियसली बात है real numbers के दो कंपोनेंट, दो पार्ट्स, एक रैशनल दूसरा इरैशनल, तो आपने उन दोनों को वहां पे पढ़ा, ठीक है। और आपका जो डिस्कशन था ये real numbers का, वो यहाँ पे भी कंटिन्यू होगा, ऐसा आपकी किताब में लिखा हुआ है। मतलब इस चैप्टर में आपका जो कंसंट्रेशन है वो किस पे रहेगा, वो रहेगा real numbers के ऊपर, ठीक है। तो ये मोटा मोटा जो उन्होंने कह दिया कि जो आपका ज्ञान है वो real numbers के ब्रैकेट के अंदर सिमट के रह जाएगा। Real numbers के अलावा इमेजिनरी नंबर्स होते हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर्स होते हैं, जो कि आप आगे जाके कक्षा ग्यारहवीं बारहवीं में पढ़ेंगे। ऐसा यहाँ पे छुपा हुआ मीनिंग है जो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। सर आपको किसने बताया, तो भैया हमें पता चल जाता है यार, तो तुम भी बड़े हो जाओगे, तुम्हें भी काफी चीजें पता चल जाएंगी। चलो इसके बाद तो देखो यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज पढ़नी है। किसके बारे में, दो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज आपने पढ़ना है पॉजिटिव इंटीजर्स के बारे में। एक है आपकी euclids division algorithm. मुझे पता है मेरे पर एकदम से उंगली मत उठाओ कि सर ये तो आपने बोला सिलेबस में नहीं है, लेकिन भैया नाम तो पता होना चाहिए कि कौन कौन से कॉन्सेप्ट है। इतना थोड़ी ब्लैंक चलेंगे कि हम बिल्कुल सिलेबस में नहीं है तो मतलब देखेंगे ही नहीं। एटलीस्ट कोई बोले कल को कि euclids division algorithm का नाम सुना है तो ऐसे ऐसे करके मुंडी हिलाओगे तो बेइज्जती हो जाएगी ना मेरे भाई, तुम्हारी भी और मेरी भी, और तुम्हारी बेइज्जती मतलब मेरी बेइज्जती, जो हो नहीं सकता। तो उसके बाद दूसरी चीज जो आपको पढ़नी है वो है फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक। अब अगर मैं आपको ईमानदारी से, मतलब देखो झूठ तो मैं बोलता नहीं, मतलब दिन में दो चार बार बोलता हूं, उसके अलावा नहीं बोलता। ये दोनों चीजें ऐसी हैं जो आप पहले पढ़ चुके हैं, वही कॉन्सेप्ट है जो आप बचपन में पढ़ चुके हैं, बस खाली एक बढ़िया सा फैंसी सा नाम दे दिया। अब जब आप कॉन्सेप्ट को एक्सप्लोर करेंगे आपको समझ में आएगा कि चीजें वही हैं जो आप पहले पढ़ चुके हैं, बस नाम थोड़ा सा चेंज कर दिया, बाकी कुछ चेंज नहीं किया है, ठीक है। चलिए यहां पे हमने यूक्लिड division algorithm का जो बहुत छोटा सा, कैसे हम कह सकते हैं जिस्ट दिया गया था किताब में, उसको आपके लिए रख दिया है। इसको हम थोड़ा सा समझते हुए, मतलब दो चार मिनट यहां अपन बिताएंगे, उसके बाद आगे बढ़ जाएंगे ताकि पता हो, कल को जाके कोई आपसे पूछे तो आप एक्सप्लेन कर पाए कि है क्या। तो देखो जो हमारा euclids division algorithm है वो क्या कहता है, जैसा कि नेम है, जैसा कि उसका नाम है, उसमें डिवीजन शब्द आ रहा है, मतलब कुछ ना कुछ डिवीजन के बारे में होगा। It is something about division, तो very correct, there is division, divisibility of integers. Integers की डिविजिबिलिटी के बारे में ये पूरा कॉन्सेप्ट है।
ठीक है, अब देखो जितना आपको पता है, जितना मुझे पता है, डिवीजन दो चीजों के बीच होता है। ठीक है, जैसे 7 डिवाइड बाय 2, 9 डिवाइड बाय 4, तो इस तरीके से डिवीजन होता है। ठीक वैसे यहां पे देखो लिखा है एनी पॉजिटिव इंटीजर, एक positive integer can be divided by, divide किया जा सकता है किससे, दूसरे पॉजिटिव इंटीजर से। तो एक पॉजिटिव इंटीजर आपने बोला ए, ठीक है, दूसरा पॉजिटिव इंटीजर आपने बोला बी। तो जब आप ए को बी से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, तो होगा ये कि इट लीव्स अ रिमाइंडर, ठीक है, एक रिमाइंडर छूटेगा आर, मतलब रिमाइंडर एक ही छूटेगा। ये यहां पे सबसे इंपॉर्टेंट है कि ऐसे 15-20 रिमाइंडर नहीं छूटेंगे भैया, एक ही रिमाइंडर छूटेगा, unique remainder R which is smaller than B. उदाहरण के तौर पे अगर मैं आपको समझाऊं तो मान लो एक आपका नंबर है 7 जिसको आप 2 से डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है। अब ये जो एल्गोरिथम है ये कहता है कि जब आप 7 को 2 से डिवाइड करेंगे तो उसको डिवाइड करने का एक ही यूनिक तरीका है, ठीक है। अब लोग क्या कहेंगे, सर देखो मैंने ऐसे डिवाइड किया कि भैया 7 को जब 2 से डिवाइड करना है तो 2 टू ज़ा फोर प्लस थ्री लिख दूंगा मैं। सर ये क्या लिखा आपने? गुरुदेव आपको याद होगा डिवीजन को लिखने का तरीका है कि भैया dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. ये कहां पढ़ा है? जब आप छोटे थे, जब आपके आ, मतलब स्कूल में जाते थे, एकदम छोटे बच्चे थे, ऐसे बैग लेके स्कूल चले हम, तो तब के दिनों में आपने ये पढ़ा है कि मतलब dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. उसी को यूज करते हुए मैं ये लिख रहा हूं, ठीक है। अब अगर आप देखें यहां पे तो मैं 7 को ऐसे भी लिख सकता हूं, जहां पे आपने डिवाइड किया 2 से, क्वोशेंट आया 2, रिमाइंडर भी आया 3। लेकिन ये एल्गोरिथम क्या कहता है कि हाँ ऐसे नहीं लिखना है ना, ये डिवीजन गलत है, इनकम्प्लीट है, क्योंकि डिवीजन का नियम ये कहता है कि जब तक रिमाइंडर सवाल से आपके किससे, रिमाइंडर जब तक डिवाइजर से छोटा ना हो जाए तब तक आप डिवाइड करते जाएंगे। हाँ ऐसे लिखने जाऊंगा तो प्लस थ्री प्लस फाइव भी हो सकता है, प्लस सेवन भी हो सकता है, लेकिन वो सही तरीका नहीं है। सही तरीका डिवाइड करने का यह है, या आप बचपन में भी पढ़ चुके हैं कि डिवीजन तब तक चलता रहेगा जब तक रिमाइंडर डिवाइजर से छोटा नहीं हो जाता। यहां भी देख लो आपका डिवाइजर क्या था, बी था, वो जब तक छोटा नहीं होगा, सॉरी रिमाइंडर जब तक डिवाइजर से छोटा नहीं होगा तब तक डिवीजन इनकम्प्लीट है। तो देखो यहाँ पे यही कहता है एल्गोरिथम कि डिवाइड करने का एक यूनिक तरीका होगा जहाँ पे रिमाइंडर छोटा होगा आपके डिवाइजर से। तो अगर डिवाइजर से छोटा रखना है रिमाइंडर तो एक ही तरीका होगा, उससे बड़ा रखेंगे डिवीजन को आप गलत तरीके से करेंगे फिर तो 50 तरीके होते हैं। देखो सिंपल सी बात है भैया जी, थोड़ा सा यहाँ पे ज्ञान मिल रहा है आपको बाबा जी का जी, कि जीवन में गलत चलने के 50 तरीके मिल जाएंगे, सही चलने का एक ही तरीका होता है, है ना। कि जब आप लाइफ में सब कुछ सही कर रहे हैं तो वो एक ही तरीका होगा, उसमें 50 तरीके नहीं होंगे। लेकिन जब आपको गलत चीजें करनी है तो आपको 50 रास्ते मिल जाएंगे, ठीक है। अगर होमवर्क नहीं करना है तो 50 बहाने मिल जाएंगे, और होमवर्क करने के लिए एक ही, एक ही रीजन काफी है, क्या कि आपको अपनी पढ़ाई करनी है, जीवन में आगे बढ़ना है, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पे आपको बाबा जी का ज्ञान मिल गया मुफ्त, तो ये आपको समझ में आ गया। फिर से संक्षेप में समझाऊं तो क्या कहता है आपका एल्गोरिथम। एल्गोरिथम कहता है कि यदि दो नंबर्स के बारे में आप चर्चा कर रहे हैं, जैसे यहाँ पे हमने 7 और 2 की चर्चा की, तो 7 और 2 के बीच में जो रिलेशनशिप है, जो डिवीजन का सिद्धांत है, वो एक ही तरीके से लग सकता है, बशर्ते आप रिमाइंडर को छोटा रखें डिवाइजर से। तो जो ग-, बेसिक डिवीजन का नियम होता है उसी को यहाँ पे कहने का तरीका बदल दिया, पर सिद्धांत वही है, ठीक है। चलिए, और इस पे सवाल वगैरह तो आपको नहीं आएंगे तो हम ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, हम आ जाते हैं हमारे अगले पार्ट पे, ठीक है। Many of you probably recognize this as usual long division process. देखा, देखा मैंने ये कहा था ना, मैंने कहा था कि नहीं कि भैया आपको जो लॉन्ग डिवीजन प्रोसेस है उसी का रिश्तेदार है ये, ठीक है। Although this result is quite easy to state and understand, it has many application related to divisibility properties of integers. हाँ, ये सिद्धांत बहुत ही बेसिक है, बहुत ही सिंपल है, वेरी इजी टू अंडरस्टैंड है, but it is used in many ways. इसको बहुत तरीकों से यूज किया जाता है। डिविजिबिलिटी की प्रॉपर्टीज में हम पढ़ते हैं इसे, इंटीजर्स की जब भी बात होती है, ठीक है। जैसे बहुत से आपके नंबर्स हैं जिनकी हम डिविजिबिलिटी डिसाइड करते हैं रिमाइंडर के हिसाब से, ठीक है। आपने कक्षा 8वीं में पढ़ा होगा एक चैप्टर प्लेइंग विद नंबर्स, जहां पे आपको डिविजिबिलिटी के बारे में थोड़ा सा सिखाया जाता है, तो वहां पे भी रिमाइंडर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है भैया, है कि नहीं, कि रिमाइंडर क्या आ रहा है, और रिमाइंडर जीरो आ रहा है तो क्या मतलब है, जीरो नहीं आ रहा है तो क्या मतलब है, ठीक है। चलिए, we touch upon a few of them and use it mainly to compute the HCF of two integers. तो ये जो एल्गोरिथम है इसका मुख्यतः उपयोग किया जाता था किसमें, या किया जाता है दो नंबर्स का एचसीएफ निकालने में।
ठीक है, उसका प्रोसेस आपके जो सिलेबस है, रैशनल सिलेबस है, उसमें नहीं है, तो इसको हम ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, पर ये आपको पता होना चाहिए, कोई पूछे कि इसका कहां यूज होता है तो मुख्यतः उपयोग होता है दो नंबर्स का एचसीएफ निकालने के लिए। ठीक है, ये आपको समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और क्या है हमारी किताब के टेक्स्ट में। तो अब अगला जो है यहाँ पे आ गया इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो which is fundamental theorem of arithmetic. अब देखो जिसके नाम में ही फंडामेंटल है तो मतलब समझ जाओ कि वो बहुत बेसिक चीज होगी। ठीक है, क्योंकि अगर नाम में ही फंडामेंटल है मतलब क्लियर है कि ये चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही बेसिक होगी। अगर आप इसको थोड़ा डिटेल में पढ़ें, has to do something with multiplication of positive integers. तो किसके बारे में है इसकी कहानी? तो इसकी कहानी है पॉजिटिव इंटीजर्स के मल्टीप्लिकेशन के बारे में। पहली बार तो नहीं कर रहे हो। पॉजिटिव, पॉजिटिव इंटीजर्स का मतलब कहां, वन से लेकर सारे नंबर्स वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, केवल इंटीजर्स बोल रहा है। तो इंटीजर्स का मल्टीप्लिकेशन कैसे होता है, जो कि आपको बचपन में मम्मी पापा ने मार मार के सिखाया है, मतलब थोड़ी बहुत मार तो खाई होगी, क्योंकि देखो एडिशन सब्ट्रैक्शन तो फिर भी इजी होता था, लेकिन ना मल्टीप्लिकेशन में हम सबने थोड़ी बहुत गलतियां की है। इनफैक्ट आज भी मल्टीप्लिकेशन में कई बार इंसान थोड़ी सी मात खा जाता है, ऐड सब्ट्रैक्ट तो कर लेता है, है ना। चलिए, यू ऑलरेडी नो, आपको पहले से पता है तो बता क्यों रहे हो, लेकिन अब बताना उनका काम है, गुस्सा नहीं करते, गुस्सा करने से दिक्कत हो जाती है। चलिए, दैट एवरी कंपोजिट नंबर, हर कंपोजिट नंबर का, ठीक है, हर कंपोजिट नंबर का क्या होगा, कैन बी एक्सप्रेस्ड एज, किसी भी कंपोजिट नंबर को, अब कंपोजिट नंबर का अपोजिट क्या होता है, मतलब जो कंपोजिट नहीं होते वो क्या होते हैं सर, प्राइम होते हैं क्या? ऐसा कुछ नियम नहीं है। प्राइम और composite numbers are type of integers, है ना। प्राइम नंबर्स आपको पता है जिनके दो फैक्टर्स होते हैं, वन और नंबर इटसेल्फ, एक क्विक रिवीजन हो गया। कंपोजिट नंबर जिनके दो से ज्यादा फैक्टर होते हैं, ठीक है। सबसे छोटा प्राइम नंबर वो सब वगैरह आपको याद होना चाहिए, एग्जाम में कई बार आ जाता है। चलिए, कंपोजिट नंबर को आप क्या कर सकते हैं, कैन बी एक्सप्रेस्ड एज, तो कंपोजिट नंबर जो है वो अपनी दिल की बात कैसे बोल सकता है, कैसे खुद को एक्सप्रेस कर सकता है, एज प्रोडक्ट ऑफ प्राइम्स। ठीक है, लो तो भैया कंपोजिट को भी प्राइम की जरूरत पड़ ही गई। बताओ, तो हम सोच रहे थे कंपोजिट नंबर अलग ही होता है, नहीं, कंपोजिट नंबर में भी प्राइम नंबर आ गए। देखो तो कंपोजिट नंबर क्या होता है, it can be expressed as product of primes in a unique way. सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है यहां पे, यूनिक वे में आप एक्सप्रेस कर सकते हैं। This is important fact is the fundamental theorem of arithmetic है। सर ये क्या बताया, मतलब इसमें क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट, ये तो हमें पता ही था।
बिल्कुल ठीक, तभी तो मैंने कहा था भैया जिसका नाम ही फंडामेंटल है वो कितनी ही फंडामेंटल होगी, मतलब कितनी बेसिक होगी। कहने का तात्पर्य क्या है यहां पे कि किसी भी नंबर को, ठीक है, मान लीजिए 12 है आपके पास, ठीक है, अब कहने को तो 12 को मैं एक इंटू बारह, ठीक है, दो इंटू छह, तीन इंटू चार, ऐसे बहुत सारे तरीकों से लिख सकता हूं। अभी ही मैंने 12 को, जो कि बहुत छोटा नंबर है, बहुत बड़ा नंबर नहीं है, तीन तरीके से लिख दिया। अब ये थ्योरम क्या कहती है, जो हमारा basic fundamental theorem of arithmetic है, वो ये कहती है कि जनाब अगर हम शर्त लगा दें कि आप केवल प्राइम नंबर्स के रूप में इन्हें लिखेंगे, मतलब जो फैक्टर्स हैं वो केवल प्राइम नंबर हो सकते हैं, तो देखो जब भी कोई शर्त लग जाती है तो चीजें थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स हो जाती हैं, है कि नहीं। तो यहां पे भी आपने क्या शर्त लगा दी कि भैया प्राइम नंबर होना चाहिए फैक्टर्स को, तो उस केस में जो आपको ये वन इंटू ट्वेल्व है ये जनाब हो जाएंगे रिजेक्ट, क्योंकि ट्वेल्व एक प्राइम नंबर है। टू इंटू सिक्स में सिक्स, सॉरी ट्वेल्व एक कंपोजिट नंबर है, टू इंटू सिक्स भी रिजेक्ट हो जाएगा क्योंकि टू और सिक्स क्या है, टू प्राइम है, सिक्स क्या है, सिक्स कंपोजिट है। थ्री और फोर भी रिजेक्ट हो जाएगा क्योंकि भैया दो इसमें थ्री प्राइम है, फोर कंपोजिट है। तो सर क्या ये वाला जो थ्योरम है वो तो यहां लग ही नहीं रहा है, लग रहा है लेकिन लिखने का तरीका अलग होगा कि जो ट्वेल्व है इसको मैं टू पावर टू इंटू थ्री के रूप में लिखूंगा, या फिर और अगर मैं इसको ऐसे लिखूं तो two into two into three के रूप में लिखूंगा। हाँ, ऐसे एक ही तरीके से लिख सकते हो जिसमें सारे प्राइम नंबर्स हों, ये कहती है थ्योरम। कंपोजिट नंबर अगर आप शामिल कर लोगे फिर तो आपको तीन तरीके मिल गए, लेकिन अगर आपको केवल प्राइम नंबर्स के रूप में कह दिया जाए तो आप इसमें two into two into three कर दोगे। अब आप में से कुछ लोग जो कि बहुत ही तेज दिमाग वाले हैं वो क्या बोलेंगे कि सर इसमें इंटू वन कर दूं तो तरीका चेंज हो गया। तो मेरे प्रभु, मेरे सम्माननीय मित्र, वन न प्राइम है न कंपोजिट है, तो वन नहीं लिख सकते क्योंकि यहां केवल प्राइम नंबर की कंडीशन है। इसी बात पे मैं डांस कर रहा हूं कि अगर आपके मन में यह विचार आया तो कोई गलत बात नहीं है, इसका मतलब है कि आप अपने दिमाग को चला रहे हैं, आपके मस्तिष्क की रक्त कोशिकाओं में रक्त सरर करके बह रहा है, लेकिन वन नहीं लिख सकते क्योंकि वन ना प्राइम है ना कंपोजिट है। तो जब भी प्राइम नंबर की चर्चा होगी, किसी नंबर को प्राइम नंबर के रूप में ब्रेक करने की चर्चा होगी, तो वो सदैव एक ही तरीके से होगा, यूनिक तरीका होगा। और जब भी कोई चीज यूनिक होती है तो उसे हाईलाइट किया जाता है, उसे सम्मानित किया जाता है।
ये तो आपको पता है, हमारी क्लास में भी होता है कि जो बैक बेंचर है, जिसने एकदम बढ़िया से जो क्लास में योगदान करता है अपने चुटकुलों द्वारा, वन लाइनर्स द्वारा, उसे टीचर हाईलाइट कर देती है कि भैया यह विद्यार्थी या फिर यह बालक या बालिका यूनिक है, ठीक है। अब यहां पे देखो अगेन फिर से, which it while it is a result that is easy to state, ठीक है, एनसीईआरटी को सब पता है, ये जो किताब बनाने वाले व्यक्ति हैं सब खुद ही बोल देते हैं कि भैया देखो हमें पता है कि रिजल्ट आसान है, इजी टू स्टेट है और इजी टू अंडरस्टैंड भी है। हाँ सर समझ में तो आ गया कि भैया 12 को या किसी भी नंबर को, 24 हो या फिर आप ऐसे देखें 26 हो, प्राइम नहीं कंपोजिट नंबर होना चाहिए। तो कंपोजिट नंबर को जब आप प्राइम नंबर्स उसके फैक्टर्स के रूप में देखेंगे तो आपको एक ही तरीका मिलेगा, यूनिक तरीका मिलेगा, ठीक है। ये बेसिक हमारे थ्योरम है कि एक बार अगर मैं फिर से समझाऊं तो किसी भी कंपोजिट नंबर को, एनी कंपोजिट नंबर, ठीक है, when breaken, when broken into prime factors only, किसी भी कंपोजिट नंबर्स को जब आप केवल प्राइम नंबर्स में उसके फैक्टर्स के रूप में लिखने का प्रयास करेंगे, प्राइम नंबर्स के अलावा किसी और को उसके फैक्टर्स के रूप में नहीं लिखा जाएगा, तो फिर आपको एक ही यूनिक तरीका मिलेगा। You would get only one unique way. अच्छा डांस का स्टेप होगा मेरा, ऐसे से करूंगा मैं अगली बार पार्टी में। चलो अब यहां पे देखो, इसका देखो क्या बोल रहा है, it has some very deep, ओहो बहुत डीप, मतलब सत्यम सर की शायरी जितना डीप होता है यहाँ पे, एंड सिग्निफिकेंट एप्लीकेशन। तो भैया सत्यम सर की शायरी सुनिए कभी, सुनना कभी मजा आएगा, और बहुत डीप होती है, कई बार समझ में नहीं आती, हमें ही दो बार पूछना पड़ता है कि सर कहना क्या चाह रहे हो। तो तुम लोग तो अभी थोड़े छोटे हो, पर हाँ सुनना कहीं लिख लेना, जब जीवन में बड़े होगे तो बहुत काम आएगी, ठीक है। सिग्निफिकेंट एप्लीकेशन, तो इसका बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन होता है कहां, गणित की फील्ड में। अब सर ये गेहूं की फील्ड सुनी है, चावल की फील्ड सुनी है, गणित की फील्ड क्या होती है? मुझे पता है बहुत बकवास जोक है, लेकिन मारना मेरा काम है, हंसना तुम्हारा काम है, नहीं हंसोगे तो गलत हो जाएगा, टीचर के दिल को ठेस पहुंचेगी, ठीक है। तो मेरे सम्मान में ही एक बार हंस तो ही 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 हंस दे ले रिंकिया के पापा। चलो तो यहाँ पे रिंकिया के पापा नहीं, रिंकी और उसके दोस्त हैं, मतलब जो सेशन देख रहे हैं। We use the fundamental theorem of arithmetic for two main applications. तो हम ये जो अर्थमेटिक थ्योरम है, ये जो बेसिक थ्योरम है, फंडामेंटल थ्योरम है, इसे दो जगह पे यूज करते हैं। आइए इनकी थोड़ी चर्चा कर लेते हैं कि भैया कौन से ये दो मेन एप्लीकेशन है। और ये दो एप्लीकेशन मैं नहीं लाया हूं, मेरे को मत गाली देना, ये एनसीईआरटी जनाब का है, ठीक है। चलिए अब जो आपके दो मेन एप्लीकेशन, उसमें सबसे पहला फर्स्ट, कहां यूज होता है? It we use it to prove क्या? Irrationality of many numbers you study in class ninth. Class ninth में हमने ये कुछ नए टाइप के नंबर्स पढ़े थे, root two, root three, root five, ठीक है। तो इनको इरैशनल प्रूव करने के लिए, क्योंकि बोल तो दिया इरैशनल है, लेकिन भैया ये हमारे देश में या फिर इस, इस विश्व में कोई भी चीज बोलने के बाद उसका प्रूफ दिया जाना चाहिए, अन्यथा तो मैं मार्स पे घूम के आ चुका हूं, वही बोलने में क्या जा रहा है। जब तक प्रूफ नहीं दिखाऊंगा कि मार्स पे अपनी एक सेल्फी ना ले ली हो मैंने बढ़िया सी, तब तक मानोगे क्या? नहीं मानोगे। ठीक वैसे ही जब तक आपको चीजों का प्रूफ नहीं दिया जाए तब तक हम उसको एक्सेप्ट नहीं कर सकते। तो ये जो root two, root three, root five जैसे इरैशनल नंबर्स हैं, ये इरैशनल क्यों हैं, कैसे बने, इसका प्रूफ देने के लिए हम इसको यूज करते हैं। सर कैसे कैसे? तो बेटा सब अभी बता देंगे तो फिर आगे सेशन क्या देखोगे, पूरा सेशन देखिए, पूरे चैप्टर को पढ़िए, आपको समझ में आ जाएगा बढ़िया से एकदम, ठीक है। सेकेंड, दूसरा इसका जो उपयोग है वो कहां किया जाता है? वी अप्लाई दिस थ्योरम, इस थ्योरम को अप्लाई किया जाता है एक्सप्लोर करने के लिए। क्या करने के लिए? पता लगाने के लिए। क्या? कि exactly the decimal expansion of a irrational, of a rational number, ठीक है। अब देखो, जो भी रैशनल नंबर होता है, ठीक है, उसका कुछ ना कुछ डेसिमल एक्सपेंशन तो होगा, ये आपने पढ़ा है, ठीक है, याद होगा आपको कक्षा नवी में आपने पढ़ा है डेसिमल एक्सपेंशन कैसे टाइप के होते हैं, दो टाइप के, या तो टर्मिनेटिंग या तो नॉन टर्मिनेटिंग। नॉन टर्मिनेटिंग होगा तो उसके अंदर भी दो कैटेगरीज होती हैं, एक रिपीटिंग, दूसरा नॉन रिपीटिंग। जिसमें बहुत ज्यादा नॉन नॉन हो जाता है वो नॉन ही हो जाता है। तो जो दो बार नॉन नॉन ले आए, non repeating, sorry non terminating and non repeating is non rational, अर्थात इरैशनल। ये आपको याद होगा, अगर नहीं याद है तो अभी हमने आपको पूरा सारांश समझा दिया। तो भैया जब आपका कोई टर्मिनेटिंग रैशनल नंबर है, ठीक है, and when it is non terminating या रिपीटिंग, तो उसका डेसिमल एक्सपेंशन कैसा होगा या क्या होगा, उसके बारे में चर्चा डालना, उस चर्चा करना, उस पे टॉर्च पकड़ के लाइट मारना, मतलब उस पे प्रकाश डालना हमारे यहाँ पे इस थ्योरम की मदद से होता है। इसको हम डिटेल में अपने इस चैप्टर में आगे पढ़ेंगे, तो आप बिल्कुल भी घबराए नहीं, ठीक है। चलिए, we do so by looking at the prime factorization of the denominator of P by Q. तो यहाँ पे P by Q जो हमारा जो हमारा रैशनल नंबर है उसके डिनोमिनेटर का, डिनोमिनेटर मतलब Q का, जब आप प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं तब आपको समझ में आता है कि डेसिमल एक्सपेंशन कैसा होगा। अगर मैं आपको एग्जांपल दूं, जैसे टू बाय टू, ठीक है, टू बाय फोर, Two by six and two by eight. यहां पे अगर आप देखें, हालांकि न्यूमरेटर सेम है लेकिन डिनोमिनेटर अगर अलग है तो डिवाइड करने पे आंसर सेम ही आएगा, सॉरी अलग अलग आएगा, ठीक है। तो डिनोमिनेटर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है किसी भी नंबर के डेसिमल एक्सपेंशन को, किसी भी रैशनल नंबर के डेसिमल एक्सपेंशन को पता लगाने में। तो इसलिए यहां पे भी यही कह रहा है कि भैया जो डिनोमिनेटर है उसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है किसी भी नंबर के डेसिमल एक्सपेंशन को पता लगाने के पीछे। तो जैसे सीआईडी लग जाती है कि कुछ तो गड़बड़ है दया, ठीक है, तो यहां पे भी प्राइम फैक्टराइजेशन ही वही है जो हमें हेल्प करता है पूरे केस को सॉल्व करने में, ठीक है। समझ में आया आपको? You will see that the prime factorization of Q will completely reveal the nature of the decimal expansion of P upon Q. तो जैसा Q होगा, मतलब जैसा डिनोमिनेटर होगा, उसके प्राइम फैक्टराइजेशन के हिसाब से ही हम पता पाएंगे कि डेसिमल एक्सपेंशन का नेचर क्या होगा। तो देखो यहां पे क्या होगा, यहां पे हम बेसिकली डिनोमिनेटर का यूज करके ये पता लगाएंगे कि किसी भी नंबर का, किसी भी रैशनल नंबर का डेसिमल एक्सपेंशन किस नेचर का होगा। डेसिमल एक्सपेंशन का नेचर क्या होता है? तो सर नेचर में हम बेसिकली यही बताते हैं कि वो टर्मिनेटिंग है या नॉन टर्मिनेटिंग है। अगर नॉन टर्मिनेटिंग है तो वो रिपीटिंग है या फिर नॉन रिपीटिंग है। इस सारी बातों पे चर्चा करना बेसिकली किसी भी रैशनल नंबर के डेसिमल एक्सपेंशन का नेचर बताने के बराबर है। जैसे हमारा मनुष्य का कुछ नेचर होता है, वैसे ही डेसिमल एक्सपेंशन का भी नेचर होता है, जिसमें आप टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग, अगर नॉन टर्मिनेटिंग है तो फिर रिपीटिंग है या नॉन रिपीटिंग है, ये सारी बातें बताना नेचर बताने के उसमें आती है, मतलब संदर्भ में कही जाती हैं, ठीक है। चलिए, हिंदी अगर ज्यादा भारी हो जाए तो मुझे बता दीजिएगा, मैं उसको थोड़ा अपन बैलेंस कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। सर बताना कैसे है भाई, नीचे देखो कमेंट सेक्शन है, वहां बढ़िया से कमेंट लिखो, ठीक है। आप कमेंट लिखेंगे, हम उसे पढ़ेंगे और उसके बाद फिर अपने जो भी हमारा तरीका है उसमें बढ़िया से इंप्रूवमेंट लाएंगे, है कि नहीं, क्या बोलते हो? क्योंकि अभी तो सफर शुरू हुआ है, लंबा चलना है, तो फिर अगर अभी से ही अपना कनेक्शन बैठ जाएगा तो फिर कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलो, in your earlier classes, earlier क्या बचपन से पढ़ रहे आ रहे हैं, मतलब कितनी क्लास, अब तो ऐसा लग रहा है कि बुढ़ापा आ गया है पढ़ते पढ़ते, मतलब कितने सालों से पढ़ रहे हैं यार, कब तक पढ़ाई चलती रहेगी, है कि नहीं। पर अब क्या करें, हमारे हाथ में है नहीं। चलो यहां पे देखो क्या लिखा है, in your earlier classes you have seen that any natural number can be written as product of its prime factors. किसी भी नेचुरल नंबर को, अब देखो यहां पे नया गुगली फेंक दिया सर, नेचुरल नंबर, अब तक तो हम पॉजिटिव इंटीजर्स पढ़ रहे थे, ये नेचुरल नंबर्स कहां से आ गए? अब जरा आप गौर से सोचे तो क्या मैं बोल सकता हूं कि पॉजिटिव इंटीजर्स बोलना या फिर नेचुरल नंबर्स बोलना बात बराबर है, क्योंकि नेचुरल नंबर्स का मतलब है वन के बाद टू थ्री फोर जो हमने नंबर्स पढ़े हैं, काउंटिंग नंबर्स भी जिन्हें हम कहते हैं आसान भाषा में, और पॉजिटिव इंटीजर्स वो भी कहां से शुरू होंगे, वन से। जीरो ना पॉजिटिव है ना नेगेटिव है, तो जब आप कहते हैं पॉजिटिव इंटीजर आप जीरो को शामिल नहीं करते, आप वन से शुरू करते हैं। तो बस शब्दावली चेंज कर दी, लेकिन वही वो बात बोल रहा है कि किसी भी नेचुरल नंबर को आप कैसे लिख सकते हैं, as product of prime factors. ठीक है, जैसे आपको एग्जांपल दिया है भैया फोर के prime factors two into two, two fifty three जैसे बड़े नंबर के प्राइम फैक्टर्स इलेवन और ट्वेंटी थ्री एंड सो ऑन। बचपन में कर चुके हो, आपको अच्छे से याद है। ठीक है, अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यहाँ पे अब आगे देखेंगे कि कैसे इनको यूज करके हम बाय मल्टीप्लाइंग लेट्स सी, तो हम क्या करने वाले इसी कॉन्सेप्ट को जो हमारा basic fundamental theorem of arithmetic था उसे ही यहाँ पे हम यूज करेंगे और हमारे कॉन्सेप्ट्स में अप्लाई करते हुए उसका एप्लीकेशन देखते हुए आगे बढ़ेंगे। ठीक है, ये यहाँ पे हम देखने वाले आने वाले सेक्शंस में। चलिए इसी के साथ आगे बढ़े हम लोग अगले पार्ट की ओर। अब यहाँ पे देखिए आपको क्या बता रही है, तो हमारी किताब कहती है कि भैया कोई भी नंबर हो, ठीक है, कोई भी नंबर हो उसे आप कैसे ले सकते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए take any collection of prime numbers, ये हम उल्टा जा रहे हैं, ठीक है, ये हम कहां से, अब तक हम जो पढ़ रहे थे उसमें हम कंपोजिट नंबर के फैक्टर्स और प्राइम नंबर्स की चर्चा कर रहे थे। यहां पे हमने थोड़ा सा उल्टा अप्रोच लिया है कि हम प्राइम नंबर्स का यूज करके, प्राइम नंबर्स का यूज करके कौन से, तो देखो कुछ सिलेक्टिव हमने चूज किए हैं, दो तीन सात ग्यारह और तेईस। ठीक है, तो हम इससे जो हमारा कॉन्सेप्ट था फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक का, उसको हम एक अलग नजरिए से अब देखने का प्रयास कर रहे हैं। अब तक हमने उसका बेसिक कॉन्सेप्ट समझा, वो ये कि कह, ये कहता है कॉन्सेप्ट कि भैया किसी भी कंपोजिट नंबर को जब आप उसके प्राइम फैक्टर्स के रूप में लिखेंगे तो आपको यूनिक नंबर्स ही मिलेंगे। ठीक है, प्राइम फैक्टर्स के रूप में लिखेंगे तो आपको क्या मिलेंगे, कुछ यूनिक सीक्वेंस ही मिलेंगे। जैसे 12 को लिखने का एक ही तरीका है, two into two into three, अगर कंडीशन लगा दी जाए कि प्राइम फैक्टर्स का ही यूज होगा। अगर आप कंपोजिट फैक्टर्स का यूज करेंगे तो और तरीके मिल जाएंगे, पर अगर प्राइम फैक्टर्स का यूज करेंगे तो एक ही तरीका मिलेगा। ये हमारी थ्योरम कहती है। उसी को हम थोड़ा अलग नजरिए से एक्सप्लोर करने का प्रयास कर रहे हैं। हम यहां पे बोल रहे हैं कि ठीक है, प्राइम नंबर्स ले लिए आपने यहाँ पे कुछ दो तीन सात ग्यारह और तेईस, ये चार पांच प्राइम नंबर्स आपने यहाँ पे लिए हैं। अब इनको क्या करना है, तो इनको हम थोड़ा सा स्टडी करेंगे कि if we multiply sum और ऑल ऑफ these, अगर आप इनमें से कुछ को मल्टीप्लाई करें या फिर सबको मल्टीप्लाई कर दे, ठीक है, या फिर अलग अलग सीक्वेंस लेके मल्टीप्लाई कर दे। उदाहरण के तौर पे आपने आपने टू को दो बार ले लिया, ठीक है, या फिर यहाँ पे आपने टू को तीन बार ले लिया, तो चाहे आप इन सबको मल्टीप्लाई करें, किसी भी तरीके से मल्टीप्लाई करें, आपको हर बार आपको हर बार कुछ यूनिक आंसर्स ही मिलेंगे, ठीक है। यूनिक नंबर्स को ब्रेक करने का यूनिक तरीका, और जब इन छोटे छोटे यूनिक पार्ट्स को जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तब आपको जवाब भी यूनिक मिलेंगे। देख लो, कोई भी नंबर रिपीट नहीं हो रहा है, आप चाहे तो खुद करके देख लीजिए। यदि आपने कुछ भी चेंज किया तो नंबर चेंज हो जाता है। तो हर एक चीज एक अलग नंबर, एक अलग कहानी को बयां करती है, और अगर आपने कहानी में हल्का सा भी ट्विस्ट ला दिया तो कहानी पूरी चेंज हो जाती है, नंबर पूरा चेंज हो जाता है। और ऐसे आप क्या कर सकते हैं, ऐसे आप इनफाइनाइटली मेनी, मतलब ऐसे आप बहुत सारे नंबर्स का कलेक्शन बना सकते हैं। ये तो कुछ हैं, जैसे यहाँ पे सात, ग्यारह, तेईस को मल्टीप्लाई किया तो एक नंबर मिल गया। इसमें अगर मैं एक टू और मल्टीप्लाई कर दूँगा तो अलग नंबर बन जाएगा, केवल एक थ्री मल्टीप्लाई कर दूँगा तो अलग नंबर बन जाएगा, इसमें सेवन को ही दोबारा मल्टीप्लाई कर दूँगा तो अलग नंबर बन जाएगा, है कि नहीं। तो यहाँ पे बेसिकली कहानी का सार क्या है कि चाहे आप दिल्ली से जाएँ मुंबई या मुंबई से वापस आए दिल्ली, आपको एक ही माध्यम मिल रहा है। मतलब चाहे आप नंबर के फैक्टर्स निकालें या फिर फैक्टर्स से नंबर बनाएँ, आपको हर बार यूनिक आंसर्स ही मिल रहे हैं, बशर्ते आप केवल प्राइम नंबर्स का यूज करेंगे, चाहे फैक्टर्स के रूप में, चाहे फैक्टर्स को यूज करके नंबर्स बनाने के लिए, ठीक है। जो आंसर आएगा उसमें तो प्राइम एंड कंपोजिट नंबर हो सकते हैं, लेकिन जो आपके फैक्टर्स होंगे उनकी मदद से आप क्या बना सकते हैं, आप एक यूनिक नंबर बना सकते हैं। तो कहानी का सार यही है कि दोनों पक्ष, मतलब बेसिकली दोनों तरीके से हम देखें, नदिया के इस पार या नदिया के उस पार, माध्यम वही है, कहने का तात्पर्य वही है, कहानी का सार वही है कि जब आप किसी नंबर्स के प्राइम फैक्टर्स निकालते हैं तो आपको एक यूनिक तरीका ही मिलेगा उन प्राइम फैक्टर्स को, उन प्राइम फैक्टर्स के मल्टीप्लिकेशन के रूप में नंबर को एक्सप्रेस करने का। You get a unique way of expressing a composite number through its, through multiplication of its prime factors.
अब कल को कोई बोल दे कि सर 12 को लिखने का तरीका है two into two into three, तो अब अगर आप इसको लिख देंगे 12 equal to two into three into two, sir देखो दूसरा तरीका मिल गया। तो guys please this is not unique, same ही चीज है, बस आपने खाली सीक्वेंस अलग कर दिया, तो इसको आप अलग नहीं कहेंगे, है ना। तो अगर मैं खाना खाते समय चावल पहले खा लूं, रोटी बाद में खाऊं, if I eat rice first and then chapati, मेरे पेट आधा नहीं पूरा ही भरेगा। चाहे मैं पहले चपाती खाऊं और बाद में चावल खाऊं, बात बराबर ही पड़ेगी, पेट उतना ही भरेगा जितना पहली बार में भरा। तो कुछ अलग सीक्वेंस करने को आप अलग तरीका नहीं कहते। गणित इस मामले में बहुत क्लियर है, ठीक है। केमिस्ट्री में होता है कि किसी में कुछ मिक्स कर दिया तो बॉन्ड अलग हो जाएगा, यहां पे नहीं होता, ठीक है, इस बात का ध्यान रखें। चलिए केमिस्ट्री से याद आया, विभूति मैया की जय। चलिए आगे देखते हैं और हमारे पास क्या पॉइंट है कुछ इंपॉर्टेंट। तो फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक को थोड़ा और एक्सप्लोर करने का प्रयास करेंगे। Now let us suppose you have collection of prime numbers including all the possible primes, ठीक है। What is your guess about the size of the collection, ठीक है। अब अगर आप सारे प्राइम नंबर्स का कलेक्शन निकालें, अभी देखो प्राइम नंबर्स तो नेचुरल नंबर्स का एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है, तो इसका साइज क्या होगा कलेक्शन का, तो देखो ये तो बहुत बड़ा साइज होगा, क्योंकि प्राइम नंबर्स ऐसा नहीं कि 100 पे या 200 पे या 500 पे या 1000 पे खत्म हो जाते, वो 10,000 में भी एग्जिस्ट करेंगे, 1 लाख में भी एग्जिस्ट करेंगे, 10 लाख में भी एग्जिस्ट करेंगे। तो प्राइम नंबर्स की जो कहानी है वो कुछ ऐसी है कि भैया प्राइम नंबर्स इनफाइनाइट होते हैं, कुछ फिक्स नहीं है कि यही प्राइम नंबर्स होंगे, ठीक है, इतने ही होंगे। Does it contain only a finite number of integers? जैसा कि हमने चर्चा किया कि फाइनाइट मतलब जिसे हम गिन सकें कि भैया शुरू के 100 में इतने हैं तो 1000 में इतने होंगे, ऐसा कुछ फाइनाइट नंबर नहीं है। आप जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे आपको नए नए प्राइम नंबर्स मिलते जाएंगे, ठीक है। और infinitely many, in fact there are infinitely many prime. देखो यही बात सबसे अच्छी है एनसीईआरटी की कि सवाल पूछता है आपसे, लेकिन अगर आप उसको ढंग से पढ़ेंगे तो आपको जवाब भी देती है ये किताब। तो किताब में खुद ही लिखा है कि भैया कितना साइज होगा, तो इनफाइनाइटली मेनी प्राइम्स होते हैं, ये बिल्कुल क्लियर कर दिया गया है यहां पे। इसके बाद so if we combine all these prime, ठीक है, इन सारे प्राइम नंबर्स को सारे पॉसिबल तरीकों से जब आप कंबाइन करेंगे तो आपको क्या मिलेगा। अब भाई इनफाइनाइट नंबर्स हैं, उनको कनेक्ट करने के, उनको कंबाइन करने के इनफाइनाइट तरीके होंगे, तो आपको रिजल्ट क्या मिलेगा, इनफाइनाइट कलेक्शन ऑफ नंबर्स मिलेंगे।
वेरी सिंपल, जब नंबर इनफाइनाइट हैं, उनको जोड़ने के तरीके इनफाइनाइट हैं, तो रिजल्ट तो और भी बड़ा हो सकता है। यही यहां पे लिखा है, all the primes and all the possible product of the primes. तो ये जो इनफाइनाइट कलेक्शन होगा इसमें प्राइम नंबर भी होंगे और ऐसे नंबर भी होंगे जो कि प्राइम नंबर्स के प्रोडक्ट के माध्यम से बने हैं, और ऐसे यूनिक नंबर्स होंगे, बहुत सारे होंगे, लेकिन भले यूनिक होंगे लेकिन बहुत सारे होंगे, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप एक से लेकर सौ तक भी देखें, ये सारे नंबर्स यूनिक हैं। 27 एक से लेकर सौ तक में एक ही बार आता है, दूसरी बार नहीं आता। 57 के बाद 27 नहीं आता, 27 एक ही बार आता है, तो वो यूनिक हो गया। ऐसे ही बहुत सारे यूनिक नंबर्स हैं। अब या तो वो स्वयं प्राइम हो सकते हैं जैसे टू, थ्री, फाइव, सेवन, या फिर किन्हीं दो, तीन या चार जितने भी प्राइम फैक्टर्स के मल्टीप्लिकेशन से बने हो सकते हैं। उदाहरण के तौर पर अगर मैं आपको देखूं तो भैया देखो चौंतीस है, थर्टी फोर, दो प्राइम नंबर से बना है टू और सेवनटीन। ऐसे ही अगर फोर्टी फोर देखें तो भैया वो two into two into eleven से बना है, ठीक इस प्रकार, ठीक है। The question is, सवाल यहां पे क्या है जो इंपॉर्टेंट चीज सवाल हमसे पूछ रहा है, can we produce all the composite numbers this way? क्या इसके सारे कंपोजिट नंबर्स को, क्या सारे कंपोजिट नंबर्स को ऐसे प्रोडक्ट ऑफ प्राइम के रूप में लिखा जा सकता है या फिर कोई छूट जाएगा? क्या ऐसा कोई कंपोजिट नंबर है जिसको आप छोड़ देंगे कि नहीं ये प्रोडक्ट ऑफ प्राइम के रूप में हो ही नहीं सकता? मेरे हिसाब से तो ऐसा कोई नंबर ही नहीं है जिसे आप प्राइम नंबर्स के प्रोडक्ट के रूप में नहीं लिख पाएंगे। चाहे सौ, हजार, दो सौ, थ्री फोर्टी थ्री, कोई सा भी रैंडम नंबर ले लीजिए, या तो वो प्राइम होगा या फिर अगर कंपोजिट होगा तो कंपोजिट होते समय उसको आप प्राइम नंबर्स के प्रोडक्ट के रूप में लिख पाएंगे। Do you think there may be a composite number which is not the product of power of primes? ठीक है, मतलब अगर आप बड़े नंबर्स की चर्चा करें, जैसे मान लो 343 हो गया, क्या होता है सेवन का क्यूब होता है अगर मैं गलत नहीं हूं तो, तो भाई पावर किसकी है, सेवन की पावर थ्री। तो या तो आपके पास स्वयं प्राइम नंबर्स का प्रोडक्ट होगा अगर नंबर छोटा है तो, अगर आप बड़े संख्या की बात करेंगे तो वो प्रोडक्ट ऑफ प्राइम हो जाएगा। पर ऐसा एक भी नंबर मेरे, जहां तक मेरा ज्ञान जाता है, जहां तक मुझे समझ में आता है, ऐसा एक भी कंपोजिट नंबर नहीं है, कंपोजिट नंबर नहीं है जो कि प्राइम नंबर के प्रोडक्ट के रूप में एक्सप्रेस नहीं किया जा सकता है। बिफोर वी आंसर दिस, अब देखो खुद ही बोल रहा है कि आंसर बताने से पहले जरा थम जाओ, रुक जाओ कि let us factorise positive integers.
That is do the opposite what we have done so far. ठीक है, तो अब हम क्या करने वाले हैं, अब हम पॉजिटिव इंटीजर्स को फैक्टराइज करके एक बार अपने इस सिद्धांत को, क्योंकि देखो सिद्धांत क्या कह रहा है, सिद्धांत जो है मतलब किसी विद्यार्थी का नाम नहीं, किसी व्यक्ति का नाम नहीं, ये जो कॉन्सेप्ट है वो ये कह रहा है कि भैया यूनिक वे होता है। हम कह रहे हैं ठीक है, मान गए। चेक करने के लिए एक बार हम शुरू करते हैं क्या, प्राइम फैक्टर्स निकालना, किसी भी नंबर्स के, किसी भी नंबर का प्राइम फैक्टराइजेशन करना, ठीक है, फैक्टराइज करना। ये आप पहले ही सीख चुके हैं, कुछ नया नहीं है, बचपन में आपने सीखा है, ठीक है। देखो यहां पे जैसे आपने बनाया है, एक बड़ा सा नंबर लिया है 32760, इस नंबर के, इस नंबर का प्राइम फैक्टराइजेशन हम करेंगे। इन्होंने फैक्टराइजेशन ट्री बनाया है, आपने मुझे जहां तक ध्यान है बचपन से ऐसे किया होगा 32760 और ये ऐसे लाइन खींच के यहाँ पे पहले 2 से फिर 3 से जो भी नंबर से आप डिवाइड करना चाह रहे हैं, जिससे भी डिविजिबल होगा उस नंबर से आप उसको ब्रेक करते गए, ठीक है। यह थोड़ा सा क्रिएटिव तरीका है, तो यदि आप ये करने में सक्षम हैं तो आपको मेरा नमन, क्योंकि मुझसे तो इतनी मेहनत नहीं हो पाएगी, क्षमा प्रार्थी हूं मैं, मेरे को ये ज्यादा बेटर लग रहा है तो मैं इसी का यूज करूंगा, ठीक है। चलो 2 से डिवाइड किया तो भैया 1, 2 6 जा 12, 2 3 जा 6, 2 8 जा 16 और यहां पे आया 1 6 3 8 0। देखो एक बार चेक कर लो जी सर। फिर से 2 से किया तो भाई 8 दूनी 16, 2 1 जा 2, 2 9 जा 18, यहाँ पे 0। फिर से 2 से किया 4, यहां पे आएगा कितना सर, यहां पे डिविजिबल नहीं होगा तो 0, 2 9 जा 18 और यहां कितना बचेगा सर, 1 बचेगा तो 10, 2 5 जा 10, तो 4095, 2 से डिविजिबल। फिर आप क्या करेंगे सर, अब 2 से डिविजिबल नहीं होगा तो 3 से करके देख लो, क्योंकि लास्ट में 5 आ रहा है तो 3 से डिवाइड होने के चांसेस तो हैं। 3 1 जा 3, यहाँ 10 बचा, 3 3 जा 9, 19, 3 6 जा 18, 3 5 जा 15, 1 6 3 5, ये भी 3 से डिविजिबल है। अच्छा 3 का डिविजिबिलिटी रूल याद होगा आपको, क्या होता है सर, अगर सारे नंबर्स को ऐड करने पे ऐसी संख्या मिले जो कि 3 से डिविजिबल होगी तो ये पूरा नंबर भी 3 से डिविजिबल होगा। तो ये 3 4 जा 12, 3 5 जा 15, 3 5 जा 15, 5 और 5 10, 4 14, ना 3 से नहीं जाएगा तो 5 से डिवाइड करना पड़ेगा। 5 9 जा 45, 5 1 जा 5, 91 7 से डिवाइड होता है हमेशा, 7 1 जा 7 और 7 3 जा 21, लास्ट में आया 13 और नीचे आ गया 1। अब जैसे ही 1 आया तो भैया 1 के बाद तो कुछ हो नहीं सकता, तो ये आपके प्राइम फैक्टर्स आ गए, ठीक है। यहां पे हम क्या कर रहे हैं, यहां पे हमने एक नंबर को सॉल्व करने के लिहाज से प्राइम फैक्टर्स के रूप में ब्रेक करने का प्रयास किया। ये आप बचपन में कर चुके हैं, कुछ नया नहीं है, एक छोटा सा रिवीजन आपको यहां पे मिल गया है। चलिए स्क्रीन क्लियर करते हैं।
आगे बढ़ते हैं कि जनाब ने जो इतनी मेहनत करवा के प्राइम फैक्टराइज करवाया है, फैक्टर थ्री ट्री बनाया है, उसका उपयोग क्या होगा। तो देखो यहाँ पे, यहाँ पे आपने देखा, यहाँ पे हम थ्योरम स्टार्ट करने से पहले हम क्या बोल रहे हैं आपको कि यहाँ पे आपने भली भांति देखा कि भैया देखो जैसे ही आपने फैक्टराइज करने का प्रयास किया तो आपके जो प्राइम फैक्टर्स आ रहे हैं वो कुछ यूनिक तरीके से ही यहाँ पे आपको मिल रहे हैं, ठीक है। अब 32760 को इन प्राइम फैक्टर्स के कॉम्बिनेशन के अलावा किसी और तरीके से एक्सप्रेस नहीं किया जा सकता है। अगर आप किसी और तरीके से एक्सप्रेस करेंगे तो आप क्या करेंगे, आप उस शर्त को वॉयलेट करेंगे, आप उस शर्त को तोड़ देंगे जो कहती है कि केवल प्राइम नंबर्स का यूज करना है, ठीक है। तो जब आप किसी नंबर्स के फैक्टर्स को केवल प्राइम नंबर्स के रूप में ही एक्सप्रेस करने का मन बना बैठे हैं तो आपको एक निश्चिंत यूनिक तरीका ही मिलेगा, कुछ भी रिपीट नहीं होगा, मतलब कुछ और तरीका नहीं हो सकता। ये नहीं कि कोई और तरीका मिलता है जहां पे 5 2 होंगे, 3 1 होगा या 2 1 होगा, ऐसा नहीं होगा, यही तरीका चलेगा, आप ट्राई कर सकते हैं। अब यहां पे आ जाते हैं हमारे मेन थ्योरम पे। हमारी थ्योरम क्या कहती है, the fundamental theorem of arithmetic ये कहती है कि एवरी कंपोजिट नंबर, हर composite number can be expressed. Express करने का यहां मतलब है उसको फैक्टराइज करना, उसके फैक्टर्स निकालना, ठीक है। इस प्रोसेस में, इस प्रोसेस में क्या होगा, आपको हमेशा प्राइम नंबर का प्रोडक्ट मिलेगा, ठीक है। अब अगेन आपने कंडीशन लगा दी है कि आपको प्राइम नंबर्स ही यूज करने हैं, and this factorization is unique. ये फैक्टराइजेशन जो हमने किया वो क्या होगा, यूनिक होगा, अपार्ट फ्रॉम। अब देखो अपार्ट फ्रॉम में कंडीशन क्या लगा रहा है, apart from the order in which prime factors occur. देखो थ्योरम बनाने वाले को अच्छे से पता है कि हम में से कुछ लोग थोड़े तेज हैं और वो यही बोलेंगे कि अगर मैं सीक्वेंस चेंज कर दूं तो, अगर मैं उनके आने का जो सिस्टम है, मतलब जैसे आपने बोला कि 12 को आप लिख रहे हैं कि पहले 2 आएगा, फिर दूसरा 2 आएगा, फिर तीस, फिर 3 आएगा, ठीक है। तो यहां पे आपने लिखा कि 12 इक्वल टू 2 इंटू 3 इंटू 2। अब आप में से कुछ लोगों का यह तर्क हो सकता है कि जनाब ये दोनों तो अलग-अलग हैं, एक जैसे थोड़े ही हैं, इसमें 3 लास्ट में आ रहा है, इसमें 3 बीच में आ रहा है। तो ऐसे किसी भी डाउट को पहले ही थ्योरम काट चुकी है, थ्योरम ने पहले ही उस पर ऊनो रिवर्स मार दिया है कि जनाब ये नहीं चलेगा, क्योंकि आपने यहां पे लिख दिया है कि apart from the order in which factors occur.
अब जब थ्री पहले आ रहा है, टू बाद में आ रहा है, तो ये ऑर्डर का डिफरेंस है, फैक्टर्स अलग नहीं है, यूनिक वे है, लेकिन ये एक ही तरीका है। अब आप थ्री को बाद में लिखो या पहले लिखो वो आपकी मर्जी है, लेकिन इसको एक ही तरीका काउंट किया जाएगा, यूनिक वे काउंट किया जाएगा, क्योंकि सीक्वेंस या ऑर्डर चेंज करना कुछ नया करने जैसा नहीं है इस थ्योरम के हिसाब से। क्या मैंने अपनी बात बिल्कुल सच, साफ, सिंपल, सुंदर रखी? क्या बोलता है आपको यहाँ पे थ्योरम? थ्योरम एक बार हम दोबारा रिवाइज करें कि एवरी कंपोजिट नंबर, हर कंपोजिट नंबर को आप एक्सप्रेस या मैथ्स की भाषा में कहें तो फैक्टराइज कर सकते हैं प्राइम नंबर्स का यूज करके, वहां पे उनका प्रोडक्ट होगा, और ऐसा करते समय आप एक यूनिक जवाब देंगे, बशर्ते आप ऑर्डर के हिसाब से नहीं बोलेंगे कि भैया मैंने ऑर्डर चेंज कर दिया मतलब मैंने कुछ नया कर दिया, वो काउंट नहीं होता है। ठीक है, इसके आपने बहुत सारे एग्जाम्पल देखे कि कैसे आपने ये किया, कैसे आपने यहाँ पे दोनों तरीके देखे, एक बार किसी भी नंबर के फैक्टर्स को निकाल के भी देखा आपने और फैक्टर्स को यूज करके नंबर बना के भी देखा। तो जब आप फैक्टर्स को यूज करके नंबर बना रहे थे, हर बार अलग अलग कॉम्बिनेशन यूज करने पे अलग अलग नंबर मिल रहे थे। मतलब अगर पैटर्न रिपीट नहीं किया है, कुछ नया नंबर, कुछ नया मल्टीप्लीकेशन किया है, कुछ नया तरीके से मल्टीप्लाई किया है नंबर्स को, कौन से नंबर्स आपने पिक किए हैं, तो उससे आपको अलग रिजल्ट मिला, कहीं भी सेम रिजल्ट नहीं मिला। और जब आपने किसी नंबर के फैक्टर्स निकाले, प्राइम फैक्टर्स निकाले, तो भी आपको एक यूनिक ही रास्ता मिला। ठीक है, ये क्लियर है। चलिए यहां पे हम स्क्रीन को साफ करते हुए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और हमारे पास क्या है। अब देखो यहां पे क्या लिखा है, थोड़ी सी यहाँ पे हिस्ट्री, लेकिन आपके लिए कई बार अगर स्कूल में एमसीक्यू टेस्ट हो गया तो कुछ आ सकता है, इसलिए यहाँ पे इसको ध्यान देते हैं, बस दो minute. An equivalent version of theorem 1.2, तो इस थ्योरम 1.2 को बहुत बार पढ़ा गया है, उसका इक्विवेलेंट वर्जन मतलब उसके जैसा ही एक कोई सिद्धांत, एक कोई कॉन्सेप्ट कहां पे था, was probably first was probably first recorded as proposition 14 of book 9 of Euclid's element. ठीक है, अब आपको यूक्लिड के बारे में के बारे में तो पता होगा, बहुत ही महान विद्वान गणितज्ञ हैं, इन्होंने बहुत सारी किताबें बनाई, बेसिकली किताबें नहीं बनाई, इन्होंने एक बहुत अच्छा काम किया कि उस जमाने के जितने गणितज्ञ थे उन सबने जो भी कॉन्सेप्ट्स बताए उन्हें कंपाइल करके उन्हें साथ में लाके बढ़िया से हमारे लिए रख दिया कि आने वाली पीढ़ियां उसे पढ़ सकें। वरना अगर हर इंसान का अलग अलग कहीं कुछ लिखा होता तो किसी को पता ही नहीं चलता। तो इन जनाब ने ये अच्छा काम किया कि भैया देखो इन्होंने बहुत सारी बुक्स बना दी और ये जो कॉन्सेप्ट है थ्योरम 1.2 का अर्थमेटिक वाला, वो इनकी किताब में भी पाया जाता है, ठीक है। Before it came to be known as fundamental theorem of arithmetic, तो इस थ्योरम के जन्म से पहले भी इस कॉन्सेप्ट पे चर्चा यूक्लिड की नवी किताब के चौदहवें प्रपोर्शन, चौदहवें चैप्टर में हो चुका है। लेकिन इन्हें, लेकिन इस पूरे कॉन्सेप्ट को सही रूप, सही दिशा, मतलब सही तरीके से एक्सप्रेस किन्होंने किया, तो उनकी फोटो यहां पे लगी है, इन्हें नमस्कार कीजिए। इनका नाम है the first correct proof was given by Carl Friedrich Gauss, ठीक है। तो कार्ल फ्रेडरिच गॉस। अब अगर आपने इतना उपहास उड़ाया कि ये तो सर फ्राइड राइस जैसे दिख रहा है, तो प्रभु ऐसा न करें, बहुत ही सम्माननीय व्यक्ति हैं। तो इन्होंने बताया था इन his डिस्कंटिन्यूअस समथिंग अर्थमेटिके, मतलब ये तो इसके लिए तो मुझे लगता है हमें इंग्लिश की टीचर्स को बुलाना पड़ेगा। ये इनकी किताब का नाम था जिसमें इन्होंने इसको ढंग से सबके, सबके सामने रखा, लोग उसे पढ़ पाए, समझ पाए, ठीक है। क्योंकि इनकी जो किताब थी उसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट सामान्य व्यक्ति के लिए पढ़ पाना, समझ पाना थोड़ा मुश्किल था, तो इन जनाब ने वो काम थोड़ा आसान किया जहां तक इस कॉन्सेप्ट की बात है। और इसीलिए इन्हें कहा जाता है प्रिंस ऑफ मैथमेटिशियंस, ठीक है। तो कल को अगर एग्जाम में आ जाए एमसीक्यू में कि प्रिंस ऑफ मैथमेटिशियंस किसे कहा जाता है, तो इन्हें कहा जाता है, ठीक है। नाम है इनका कार्ल फ्राइडरिच फ्रेडरिच गॉस, ठीक है। याद रखना, कहीं भूल ना जाना रे, ठीक है। पता चला एमसीक्यू टेस्ट में आ गया तो एक नंबर गवा दिए। चलो, and is considered one of the three greatest mathematicians of all time along with Archimedes, Newton. तो ये जो गॉस साहब हैं इनका नाम इनके साथ लिया जाता है, आर्किमिडीज और न्यूटन के साथ इनका नाम लिया जाता है, ठीक है। तो तीन बहुत ही सम्माननीय मैथमेटिशियंस, कौन कौन से? आर्किमिडीज, जिनके आप बहुत सारे प्रिंसिपल पढ़ते हैं, एक बहुत फेमस आर्किमिडीज प्रिंसिपल आपको पढ़ाया जाता है। न्यूटन के बारे में तो आपको जानते ही हैं आप लोग, ठीक है। तो न्यूटन या फिर किसी फेमस व्यक्ति की भाषा में कहें तो न्यूटन के सिद्धांत, न्यूटन के सिद्धांत जो है हमारे न्यूटन के नियम, वो आप पढ़ते ही हैं। साथ में गॉस को भी मैथमेटिशियंस कहा जाता है सर, लेकिन इनके तो कॉन्सेप्ट हम लोग फिजिक्स में भी पढ़ते हैं। तो भैया फिजिक्स और मैथ्स दूर के रिश्तेदार ही तो हैं, अगर मैथ्स नहीं तो फिजिक्स नहीं, फिजिक्स नहीं तो मैथ्स नहीं, तो दोनों साथ में ही चलते हैं, हमेशा एक दूसरे पर डिपेंडेंस रहती है, ठीक है। He has made fundamental contribution to both mathematics and science, ठीक है। तो मैथ्स और साइंस दोनों में इनके बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशंस हैं, ये आपको थोड़ा सा हमने हिस्ट्री बता दी। इसी के साथ हम करेंगे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे अगले पार्ट की तरफ।
चलिए आगे बढ़ेंगे हम। तो यहाँ पे अब हमें फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक, अब देखो यहाँ पे किस तरीके से मनुष्य ही मनुष्य का दुश्मन है, ये आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा किस प्रकार से। तो गुरुदेव जो आपने फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक पढ़ी, हमने पढ़ाई, आपने पढ़ी, समझी, उसी को अलग अलग तरीके से कैसे लिखा जाता है, कैसे उसको घुमा घुमा के आपको बताया जाता है, वो यहाँ पे प्रदर्शित करने का प्रयास है। तो देखो सबसे पहले क्या लिखा है, ये आपने पढ़ा अभी कि a composite number can be factorised. Actual theorem में एक्सप्रेस लिखा है, ब्रैकेट में फैक्टराइज लिखा है, यहाँ पे सीधे फैक्टराइज लिख दिया, मैथमेटिकल वर्ड्स का यूज किया, as a product of prime numbers in a unique way. तो बेसिकली वो जो थ्योरम का सेंटेंस था उसे यहां थोड़ा सा आसान बना दिया, ठीक है। तो यहां पे आपने क्या बोला कि भैया यूनिक वे में एक्सप्रेस करोगे किसको, किसी भी कंपोजिट नंबर्स को, जब उसके फैक्टर्स की चर्चा करोगे। शर्त केवल इतनी कि फैक्टर्स प्राइम नंबर्स के रूप में होने चाहिए, कंपोजिट नंबर्स नहीं होंगे, एक्सेप्ट फॉर द ऑर्डर। अब ये हर जगह लिखा होता है कि ऑर्डर पे आप नहीं खेलेंगे, मतलब आप ऑर्डर चेंज कर देंगे तो उसे एक नया तरीका नहीं बताएंगे, वो पहले तरीके जैसा ही माना जाएगा, कुछ नया आप काम नहीं कर रहे, ऐसा थ्योरम पहले से ही बोल चुकी है। तो आपके मन में जो उमड़ घुमड़ के विचार आ रहे हैं कि भैया मैं तो इसको ऐसे भी लिख सकता हूं, सीक्वेंस चेंज करके, ऑर्डर चेंज करके, तो अपने अंदर के मैथमेटिशियन को थोड़ी देर के लिए सुला दो, क्योंकि जो हमारे पुराने मैथमेटिशियन उनने पहले ही वो लिख दिया है कि ये नहीं चलेगा, ई ना चाल से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एनी कंपोजिट नंबर, सेम चीज को लिखने का एक और तरीका। अब जैसे यहां पे देखो क्या चेंज किया है, composite number there is one and only one way. तो बेसिकली अगर हम यहां पे देखें तो जो शब्द है यूनिक, उसका मतलब लिख दिया और बोल रहे हैं कि हमने अलग तरीके से बताया। भाई यूनिक का मतलब क्या होता है, जिसके जैसा कोई और ना हो, ठीक है। तो उसका मतलब ही तो वही हुआ one and only one way, कि एक ही तरीका है। अब चाहे आप यूनिक लिखो चाहे one and only one way लिखो, बात बराबर ही है, कुछ अलग नहीं है, है कि नहीं? कि मैं झूठ बोले या कोई ना, है कि नहीं? तो यूनिक का मतलब ही वही होता है कि भैया एक ही तरीका होगा। तो आप चाहे शब्द यूनिक लिखो, चाहे उसका अनेक शब्दों में एक शब्द लिख दो, one and only one way, बात बराबर ही है। To write it as a product of primes, prime number का प्रोडक्ट होगा, as long as we are not particular about the order. जब तक आप सीक्वेंस को या ऑर्डर को आप एक पैमाना, एक क्या कहते हो, डिफरेंशिएट करने का एक रीजन नहीं बनाएंगे तब तक। अगर आप ऑर्डर को लेंगे तो भैया फिर तो रिपीटेशन हो जाएगा, फिर तो कुछ यूनिक नहीं बचेगा। पर जब आप ऑर्डर को इग्नोर कर रहे हैं कि कोई भी किसी भी ऑर्डर में लिखे मतलब वही आ रहा है, तो मतलब फिर आप अगर उसको नहीं सीरियसली लेंगे तो मतलब कॉन्सेप्ट एग्जिस्ट करता है। तो देखो यहां पे कैसे अंग्रेजी शब्दों का जाल बुन के हमें घुमाने का प्रयास किया जा रहा है, लेकिन हम डरेंगे नहीं, घूमेंगे नहीं, हम केवल ध्यान देंगे यहाँ पे कॉन्सेप्ट पे। जैसे यहाँ पे एग्जांपल भी दिया है। अब मान लो कोई आपको बोले two into three into five into seven करो, कितना आएगा सर? टू थ्री जा सिक्स, सिक्स फाइव जा थर्टी, थर्टी इंटू सेवन करोगे तो दो सौ दस। अब अगर आप सीक्वेंस चेंज करके तीन इंटू पांच इंटू सात इंटू दो करोगे तब भी जवाब आएगा दो सौ दस। या फिर आप किसी और तरीके से भी लिख दो, दो सौ दस को लिखने का एक ही तरीका है, क्या? कि उसके फैक्टर्स में एक दो, एक तीन, एक पांच और एक सात आएगा। अब चाहे इनका सीक्वेंस कुछ भी रख दिया जाए, फर्क नहीं पड़ता किसको, ना हमें ना गणित को। गणित कहता है चाहे आप ऐसे लिखो, चाहे ऐसे लिखो, चाहे ऐसे लिखो, चाहे सात को आगे लिख दो, टू को पीछे लिख दो, डजंट इवन मैटर, ठीक है, किसी को फर्क नहीं पड़ता कि ऑर्डर क्या है, आंसर वही है दो सौ दस। तो दो सौ दस को जब भी आप फैक्टर्स निकालेंगे दो सौ दस के, आपको एक ही टू, एक ही थ्री, एक ही फाइव और एक ही सेवन मिलेगा। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, ठीक है, उसके अलावा कुछ और नहीं मिलने वाला। सीक्वेंस कुछ भी लिख लो। This fact is also stated in the following form. ई लो, तीन तरीके कम थे, जो चौथा भी ले आए हैं जनाब, लेकिन अब लाए हैं तो पढ़ना तो पड़ेगा। अब देखो ये सबसे छोटा लग रहा है मेरे को, सबसे मुद्दे की बात करता हुआ स्टेटमेंट लग रहा है कि भैया प्राइम फैक्टराइजेशन करोगे, ठीक है। अब आप चाहे उसको प्रोडक्ट ऑफ प्राइम नंबर्स बोले या फिर प्राइम फैक्टराइजेशन बोल के मैथमेटिकल ज्ञान दिखाएं, ठीक है। देखो फर्क है कि कोई अगर बोल रहा है भाई प्रोडक्ट ऑफ प्राइम नंबर्स, ये थोड़ा बेसिक सामान्य भाषा हो गई, ठीक है। परंतु यदि इसमें मैथ्स का छोंका लगा दिया जाए, मैथ्स का बढ़िया एकदम तड़का लगा दिया जाए, तो आप क्या कहेंगे? प्राइम फैक्टराइजेशन। सुनने में कितना अच्छा लग रहा है कि ठीक है, you know I did prime factorization today. अब घर वाले सोच रहे हैं लड़का क्या करके आ रहा है, पता चल रहा है कि नंबर्स को मल्टीप्लाई करके आ रहा है, खाली बोलने को प्राइम फैक्टराइजेशन है, कॉन्सेप्ट तो वही है, लेकिन ये सुनने में कितना अच्छा लग रहा है कि नहीं। तो prime factorization of natural number, किसी भी नेचुरल नंबर का, ठीक है, यहां पे देखो कंपोजिट नंबर को थोड़ा सा इन्होंने ब्रॉड कर दिया, नेचुरल नंबर बोल दिया है, पर बात बराबर ही है। मतलब ये नहीं कह रहा हूं कि कंपोजिट नंबर और नेचुरल नंबर्स बराबर हैं, पर कॉन्सेप्ट को ऐसे भी समझा जा सकता है कि भले ही नंबर प्राइम हो, लेकिन जब उसके भी फैक्टर्स निकालोगे तो प्राइम नंबर्स के फैक्टर्स भी तो प्राइम ही होंगे ना भाई। टू लिखोगे तो वन इंटू टू ही लिख पाओगे, और कोई तरीका तो है नहीं आपके पास। इस यूनिक अब यहाँ पे अगर आप सेंटेंस को बड़ा करना चाहें तो क्या लिखोगे, is happening through one and only one way, simple तरीका, ठीक है, एक्सेप्ट फॉर द ऑर्डर। देखो कितना भी डीट है ये कॉन्सेप्ट की, ये जो ऑर्डर वाली चीज है ना, ये कहीं भी छोड़ा नहीं गया, ना यहां इस तरीके से, ना इस तरीके में, ना एक्चुअल थ्योरम के स्टेटमेंट में जो कि आपके किताब में प्रकाशित है, छपा हुआ है, ठीक है। पर ये आपको समझ में आ गया कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि गणित में नेचुरल नंबर्स में, कंपोजिट नंबर्स में, जो भी आप उसको परिभाषा दें नंबर्स की, जो भी आप पैमाना फिक्स कर लें, क्राइटेरिया फिक्स कर लें, उन सभी नंबर्स को जब आप लिखने जाएंगे, उनके जब आप फैक्टर्स लिखेंगे और ये शर्त लगा लेंगे कि फैक्टर्स केवल प्राइम होने चाहिए, तो आपको एक ही तरीका मिलेगा। और यहां पे एक्सेप्शन ये दे दिया गया है कि भैया ऑर्डर को यहां पे मायने नहीं दिए जाएंगे, ठीक है। सिंपल चीज जो मैंने आपको काफी अलग-अलग तरीकों से बता दी, मैंने भी और आपकी किताब ने भी। चलिए अब यहां देखते हैं इन जनरल। अब देखो जनरल फॉर्म क्या कह रहा है आपका कि given a composite number x, एक कंपोजिट नंबर है एक्स, अब जब आप उसको फैक्टराइज करोगे तो कुछ ना कुछ प्राइम फैक्टर्स निकलेंगे, उनको नाम दिया गया है P1, P2, Pn, ऐसे अलग-अलग दे दिया है। जैसे अगर आप अभी हम 210 की बात कर रहे थे तो यहां पे जो 210 है वो है x, और जो फैक्टर्स हैं 2, 3, 5 एंड 7, ये आपके हो गए P1, P2, P3 and P4। Pn का मतलब बेसिकली जितने होंगे 2, 3, 4, 5, 6, ठीक है। रिटर्न इन असेंडिंग ऑर्डर, देखो वहां पे भी असेंडिंग ऑर्डर में लिखा हुआ है। If we combine the same prime we get the power of prime. Basically अगर रिपीटेशन हो रहा है, ठीक है, जैसे यहां पे आप देखेंगे 3 2 7 6 0 को अगर हम पूरे एक्सपैंडेड फॉर्म में लिखें तो कुछ इस तरीके से लिखा जाएगा, परंतु गणित जो है वो आलस्य को बहुत ही सपोर्ट करती है कि कम शब्दों में लिखा जाए, जल्दी लिखा जाए, तो उसमें आप क्या कर सकते हैं, पावर का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। जैसे 2 की पावर 3 लिख दिया आपने, तो 2 को 3 बार लिखने की जगह केवल एक बार लिख दिया, 2 की पावर 3, बात बराबर है, कम मेहनत ज्यादा फायदा। 3 का स्क्वायर क्योंकि 3 दो बार मल्टीप्लाई हो रहा है, 3 इंटू 3 हो रहा है, तो चाहे आप ऐसे लिख सकें या फिर अगर आप पावर का इस्तेमाल करें तो कल को कोई ये ना कहे कि सर मैंने पावर का इस्तेमाल कर दिया मतलब मैंने यूनिक नहीं, मैंने दो वे पता लगा लिए। तो ऐसे किसी भी तर्क का यहां पे उनो रिवर्स पहले ही मार दिया गया है कि भैया पावर लिखना अलग तरीका नहीं गिना जाएगा। सिंपल, फिर से once we have decided the order which is ascending then the way of fact number is factorized is unique. अच्छा आप देखो ये क्या बोल रहा है, आपका ये जो कांस्टेंट प्रयास हो रहा है कि आप ऑर्डर पे बात करेंगे कि मतलब अगर अलग-अलग सीक्वेंस है तो अलग-अलग मेथड है, तो उन्होंने बोला कि एक काम करो, जरा असेंडिंग रूप में आप फैक्टर्स को लिखें, तब बताओ कुछ अलग मिल रहा है तो। अब ऑर्डर का यहाँ पे डिस्कशन ही खत्म हो गया कि भले ही आपने निकालते समय कोई सा भी फैक्टर पहले निकाला, लेकिन लिखते समय असेंडिंग ऑर्डर में ही लिखा जाएगा। तो उस केस में अगर आपको कोई यूनिक वे मिलता है तो आप बिल्कुल गणित की कोर्ट में आइए, अपना केस रखिए, आपका केस माना जाएगा। <clears throat> परंतु यदि आप ये नहीं साबित कर पाए कि असेंडिंग लिखते समय अलग अलग कुछ मिल रहा है, मतलब यूनिक तरीका नहीं मिल रहा है, एक से ज्यादा तरीके मिल रहे हैं, तो फिर भैया फिर आप गणितज्ञ और ये बाकी सब लोग अपना रेजिग्नेशन दे देंगे बढ़िया से कोरे कागज पे, ठीक है। तो ये समझ में आ गया आपको कि यहाँ पे क्या कहना चाह रहा है थ्योरम, कि ये जो ऑर्डर वाला मसला है इसका सॉल्यूशन निकाल दिया गया है कि जब भी फैक्टर्स लिखे जाएंगे असेंडिंग ऑर्डर में लिखे जाएंगे। अगर असेंडिंग ऑर्डर में लिखने के बाद आपको अलग-अलग सीक्वेंस मिल रहा है तो फिर आप आके अपना केस यहां पे रजिस्टर करवा सकते हैं, मतलब अपनी बात रख सकते हैं, अपना तर्क रख सकते हैं। हालांकि ऐसा होगा नहीं। चलिए यहां पे हमारे पास एग्जाम्पल आ गया एकदम गर्मा गर्म। कंसिडर द नंबर्स 4 पावर n, ठीक है, where n is a natural number, ठीक है। Check whether there is any value of n for which 4 to the power n ends with digit 0, ठीक है। क्या नंबर है आपके पास, सवाल समझिए, नंबर है <clears throat> हमारे पास 4 पावर n, मतलब हम 4 की अलग-अलग पावर लगा सकते हैं। अब सवाल आपसे कह रहा है कि n is a natural number, मतलब n की वैल्यू क्या हो सकती है, तो भाई n की वैल्यू 1, 2, 3, 4 ऐसे करते करते कुछ भी हो सकती है, लेकिन इनके अलावा कुछ और जीरो नहीं हो सकती, डेसिमल नहीं हो सकती, फ्रैक्शन नहीं हो सकती, केवल और केवल नेचुरल नंबर हो सकती है। अब यहां समझें, अगर इस क्वेश्चन को basic normal common sense use करके हम यूज सॉल्व करके यूज करके हम सॉल्व करने का प्रयास करें, थोड़ा सा टंग ट्विस्टर हो गया यहां पे, तो आप देखें एक हो जाएगा 4 पावर 1, फिर आ सकता है 4 power 2, 4 power 3, 4 power 4 and so on, ठीक है। अगर आप ऐसे देखें तो सर क्या यहां पे 4 की इतनी सारी पावर्स कौन चेक करेगा, पहले 4 तो चेक करो फिर बाकी की बात करेंगे। तो 4 की पावर 1 मतलब जवाब आएगा 4, 4 की पावर 2 मतलब जवाब आएगा 16, 4 की पावर 3 मतलब जवाब आएगा 64, और 4 की पावर 4 मतलब कितना आएगा, जहां तक मुझे ध्यान है 4 की पावर 4 मतलब होता है यहां पे कितना, 8 का cube, which is how much, 4 की पावर 4 मतलब कितना हो गया सर, ये हो गया 16 का स्क्वायर, तो 256, माफ कीजिएगा, ठीक है।
ऐसे ही आप जब फोर की पावर फाइव निकालेंगे तो आपको जवाब क्या मिलेगा, यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, एंड्स विथ डिजिट जीरो। तो जरा इनकी एंड डिजिट बताओ मुझे, ठीक है। तो सर एंड डिजिट अगर हम देखें तो यहाँ पे फोर सिक्स फोर सिक्स, ऐसे अगर आप पैटर्न को जज करेंगे तो फोर सिक्स फोर सिक्स की कहानी चलती रहेगी। मतलब ऐसी एक भी वैल्यू नहीं है एन की। Check whether there is any value of n. तो अगर आप केवल लास्ट डिजिट को जज करें तो आपको जो पैटर्न मिल रहा है वो ये मिल रहा है कि लास्ट डिजिट या तो फोर हो सकती है या तो सिक्स हो सकती है, फोर की किसी भी पावर की, ठीक है। तो लास्ट डिजिट जीरो होना नॉट पॉसिबल है, तो आपको जवाब आएगा एनी वैल्यू ऑफ एन, तो आप लिखोगे no, there is no value of n for which four power n ends with zero. Solve करने का एक तरीका, ठीक है, जहां पे आपने कॉमन सेंस यूज करके फोर की अलग अलग पावर्स निकाल के, ज्यादा नहीं चार पांच निकाली हमने और हमने कहानी समझ ली। दूसरा तरीका क्या कहता है, दूसरा तरीका कहता है कि जब आपको फैक्टर्स पता है तो क्यों ना उसका यूज किया जाए। अब देखो यहां पे अगर आपको लास्ट में जीरो चाहिए तो सबसे छोटा नंबर जिसके लास्ट में आता है जीरो वो है टेन, है कि नहीं? मैं किसकी बात कर रहा हूं भैया, नेचुरल नंबर्स की यहां पे बात हो रही है, क्योंकि जब आप फोर की पावर एन निकालेंगे तो आपका जवाब भी क्या आएगा, नेचुरल नंबर्स ही आएगा, क्योंकि पावर नेचुरल है तो मल्टीप्लाई करते जाओगे तो आगे ही बढ़ता जाएगा, है ना। तो सबसे छोटा नेचुरल नंबर जिसके पास जीरो होता है या फिर जो जीरो से एंड होता है वो है टेन। इसके फैक्टर्स सर या तो टू इंटू फाइव, ये एक यूनिक तरीका है। मतलब अगर आपको लास्ट में जीरो लाना है तो एक टू और एक फाइव मिनिमम होना कंपलसरी है। आप चाहे तो चेक कर लीजिए। आपने मान लो लिया thirty, what is thirty, three into two into five. आपने लिया सौ, that is two into two into five into five. यहां तो एक एक क्या दो दो हो गए, ठीक है। मतलब अगर आप यहां पे समझें तो अगर आपको लास्ट में जीरो चाहिए तो किसी भी नंबर के फैक्टर्स में, प्राइम फैक्टर्स में टू या फाइव आना चाहिए, ठीक है। टू और फाइव दोनों आना चाहिए, यानी माफ कीजिएगा दोनों, तो टू एंड फाइव, दो और हिंदी वाला और अंग्रेजी वाला एंड, ठीक है। तो टू एंड फाइव या फिर दो और पांच दोनों आने चाहिए, ठीक है। दोनों में से एक भी नहीं आया तो समस्या हो जाएगी, तब फिर जीरो आप नहीं ला सकते। ऐसा कोई तरीका ही नहीं है कि जहां पे आपको जीरो मिल जाए टू और फाइव के मल्टीप्लीकेशन किए बिना। करके देख लो, नाइंटी, एट्टी, बड़ा नंबर ले लो, दो सौ तीस, साढ़े पांच सौ, कोई भी नंबर ले लो, उसमें मिनिमम एक टू और मिनिमम एक फाइव आएगा ही आएगा, ठीक है। दो मिनट लेके चाहे तो खुद ट्राई कर सकते हो। अब यहां पे जो हमारा नंबर है फोर पावर एन, ठीक है, इसमें देखो पावर का मतलब है वही चीज स्वयं से मल्टीप्लाई होगी, तो जो सिद्धांत इस फोर पे लगेगा, जो कॉन्सेप्ट फोर पे लगेगा वही कॉन्सेप्ट उसकी पावर पे भी लगेगा। तो जब मैं फोर को चेक करूंगा, मैं फोर के फैक्टर्स की बात करूंगा, वो उसके पावर में भी लग जाएगा, ठीक है। तो यहां पे अगर आप देखें फोर की फैक्टर हो जाएंगे टू इंटू टू। अब जब फोर के स्वयं के फैक्टर्स में टू और फाइव दोनों नहीं आ रहे हैं, मतलब फोर स्वयं में जीरो नहीं ला पा रहा है, तो फिर उसकी पावर जीरो कैसे होगी, उसकी पावर की लास्ट डिजिट जीरो कैसे होगी, क्योंकि कहीं भी लास्ट डिजिट जीरो आने के लिए फैक्टर्स में दो और पांच होना कंपलसरी है। यहां दो तो आपको भरपूर मिलेंगे लेकिन पांच नहीं मिलेगा, तो जब तक पांच नहीं होगा तब तक ऐसा होना पॉसिबल नहीं है कि भैया लास्ट डिजिट आपकी क्या हो जाए, जीरो हो जाए। समझ में आ गया आपको मैंने क्या बोला? कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर, बढ़िया चल रही है गाड़ी अब तक। जी हाँ सर, चलिए स्क्रीन क्लियर करते हैं। अगला हमारा कॉन्सेप्ट यहां पे देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या है, एग्जाम्पल नंबर सिक्स। अब यहां पे आपको निकालना है एलसीएम एंड एचसीएफ। बचपन में आप कर चुके हैं, कुछ नया नहीं है, लेकिन अगर इंसान एलसीएम एचसीएफ सिखा रहा है मतलब कुछ ना कुछ यहां पे नया कॉन्सेप्ट आने वाला है, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। चलिए, एलसीएम होता है, इन दोनों का एचसीएफ और एलसीएम निकालना है यूजिंग प्राइम फैक्टराइजेशन। तो चलिए सबसे पहले हम एचसीएफ निकालने का प्रयास करेंगे। सर एचसीएफ निकालने के लिए दोनों के प्राइम फैक्टर्स की चर्चा करनी पड़ेगी। सिक्स के प्राइम फैक्टर्स, क्योंकि अब हम बड़े हो गए हैं तो वैसे बॉक्स बना के नहीं करेंगे, डायरेक्टली लिख रहे हैं टू इंटू थ्री। जब भी फैक्टर्स लिखो प्रयास करो कि असेंडिंग ऑर्डर में लिखो। ट्वेंटी को आप लिखेंगे two into two into five, two two जा फोर, फोर फाइव जा ट्वेंटी। एचसीएफ कितना हो जाएगा सर? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जो दोनों में कॉमन हो। जहां तक मैं देख पा रहा हूं ये केवल टू है जो कि दोनों में कॉमन है, तो एचसीएफ आ गया टू। एलसीएम की चर्चा कर लेते हैं। सर एलसीएम में जो रिपीट हो रहा है वो एक ही बार, और जो रिपीट नहीं हो रहा है वो सारे लिख दिए जाते हैं। मतलब यहां पे एक टू, एक और टू जो ये वाला है वो आ जाएगा क्योंकि उसका कुछ नहीं हुआ बेचारे का, एक थ्री और एक फाइव, ऐसे निकालते हैं एलसीएम। याद आया कुछ? वेरी गुड। इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, तो साठ हो जाएगा यहां पे आपका उत्तर। टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, ठीक है। और बेसिकली जब आपको एग्जाम्पल कराया जा रहा है एचसीएफ एलसीएम का, तो I am definitely sure और मुझे पता भी है कि आगे कॉन्सेप्ट आएगा जो कि आपको यहाँ पे काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है बोर्ड के हिसाब से, क्योंकि वो काफी बार पूछा जाता है, ठीक है। चलिए ये हमने कर लिया, कोई दिक्कत तो नहीं यहाँ पे। अगला प्रश्न देख लेते हैं, एग्जाम्पल सेवन।
यहां पे दिया देखो, find the HCF of 96 and 404 using prime factorization method, hence find their LCM। आपको एचसीएफ तो निकालना ही है, उसके बाद एलसीएम भी निकालना है। मेथड कौन सा यूज करना है, तो भैया प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड का यहाँ पे इस्तेमाल किया जाएगा। तो आपके नंबर्स क्या है, तो नंबर्स हैं 96 एंड दूसरा नंबर है 404। चलिए इसको देख लेते हैं। तो देखो 96 के क्या फैक्टर्स होंगे, तो भाई 96 के आपके फैक्टर्स होंगे प्राइम फैक्टर्स, ठीक है। सबसे पहले आएगा एक 2, ठीक है, उसके बाद आ जाएगा यहां पे कितना, तो सर टू फोर जा एट है ना, और टू एट जा सिक्सटीन, फोर्टी एट, फोर्टी एट इंटू टू करने पे आता है, तो 48 को और ब्रेक करोगे तो एक और 2 आ जाएगा, ठीक है। कितना हो गया सर, ये 4 हो गया। अब कितना बचा, देखो अगर आपसे नहीं हो रहा है ऐसे दिमाग मेंटली तो आप वहां पे बॉक्स भी बना सकते हैं। चलिए मैं ही आपकी सहायता कर देता हूं, वरना कल को बोलो कि गुरुदेव तो बहुत तेज चलते हैं। तो देखो 2 यहां पे हो जाएगा 48, फिर से 2 यहां हो जाएगा 24, फिर से 2 है ना, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई आपत्ति, फिर से 2 तो यहां आ जाएगा आपका यहां पे 6, फिर से 2 तो यहां आ जाएगा 3, फिर 3 इंटू वन। तो अगर हम देखें तो यहां पे 1 2 3 4 5, 5 बार 2 और एक बार 3। मैं इसको अब कर रहा हूं इरेज ताकि मैं यहां पे पूरी चीजें लिख दिख पाऊं। तो 5 बार 2 तो 1 2 3 4। कोई चिल्ला रहा है यहाँ पे गणपति का जय जयकार, अरे भैया अभी टाइम है, अभी पढ़ाई कर लो, फेस्टिवल मन जाएंगे बाद में। चलो तो 2 आ गया 5 बार, एक 3 आ गया। अब 404 की क्या कहानी है उसके भी फैक्टर्स देख लेते हैं। तो भाई 404 जनाब को ब्रेक किया जाएगा। सबसे पहले किससे ब्रेक करोगे सर, 2 से, बहुत बढ़िया, क्योंकि इवन नंबर है। तो यहाँ पे 202, फिर से 2 से ब्रेक करोगे तो यहां पे आएगा 101। सवाल, क्या 101 प्राइम है? डिवाइड करके देखो 7 से डिविजिबल है क्या? नहीं सर। 8 से, 7 से नहीं है, 9 से सर, एक और एक दो नहीं, 9 से भी नहीं है, 11 से ना, 11 से नहीं होगा, 11 9 से 19 होता है, 11 के बाद फिर 13 से डिविजिबल है क्या, एक बार चेक कर लो, 13 14 15 17 जिससे भी डिविजिबल हो एक बार चेक कर लेते हैं। सर 13 से डिविजिबल है या नहीं? सात या इक्कीस, एक यहां दो ऊपर, सेवन वन जा सेवन और यहां पे हो जाएगा 2, तो 91 ना, 11 हो गया, 11 से हो गया, 13 हो गया, 17 से डिविजिबल है कि एक बार चेक कर लेते हैं। 17 के टेबल में तो नहीं आएगा, 17 फोर जा सेवनटीन फाइव जा सात पंजे पैंतीस, पांच या तीन ऊपर, फाइव वन जा फाइव और ये हो जाएगा 3 कितना 8, ये भी नहीं होगा। सिक्स से करोगे तो वन ज़ीरो टू आएगा, नहीं। नाइनटीन से, सर नाइनटीन से भी नहीं होगा हमारे हिसाब से। नाइनटीन फाइव जा करके देखो, उन्नीस पाँच, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, पाँच यहाँ चार ऊपर, फाइव वन जा five, six seven eight nine, ninety five, नहीं, ट्वेंटी ट्वेंटी वन से नहीं होगा। ट्वेंटी वन थ्री जा, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, ट्वेंटी वन फोर जा, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एटी फोर, ट्वेंटी वन फाइव जा, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, एक सौ पाँच ना, इक्कीस से भी नहीं, तेईस से, तेईस से एक बार चेक कर लेते हैं, ट्वेंटी थ्री इंटू थ्री कर लो, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स ना, इंटू फोर करोगे तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर टू जा एट, वन नाइन, नाइनटी टू ना, बहुत पास आ गए हैं पच्चीस से, तो जहां तक हमें ध्यान आ रहा है वन जीरो वन प्राइम ही है। अब देखो यहां पे मैं चाहता तो सीधे सीधे बोलता कि भैया वन जीरो वन प्राइम है, लेकिन आपके साथ स्ट्रगल नहीं किया तो फिर क्या किया, है कि नहीं? थोड़ा स्ट्रगल मैंने किया, थोड़ा आपने किया। सीधे सीधे आंसर बताने में कोई मजा थोड़ी आता है यार, झूठ क्यों बोलूं मैं आपसे, ठीक है। बाकी और कोई नंबर आपको याद आ रहा है क्या तो मुझे बता दो, चेक कर लेते हैं, बाकी मेरे हिसाब से तो नहीं हो पा रहा है। तो यहां पे आपका एचसीएफ कितना होगा, तो सर एचसीएफ होता है जो कॉमन फैक्टर्स हैं उनको साथ में लेके चलना। तो कॉमन फैक्टर देखो ये टू और टू है, तो यहां पे आ गया एक टू, फिर ये दूसरा टू और टू है, इसकी भी पेयरिंग हो जाएगी, तो ये भी हो गया इंटू टू, तो आपका एचसीएफ आएगा फोर। और एलसीएम आएगा, इसी को हम आगे बढ़ाएं तो एलसीएम आएगा कि भैया जो कॉमन है उनको एक ही बार लिया जाएगा, तो इन दोनों में से एक टू, इन दोनों में से एक टू, उसके बाद यहां पे देखोगे तो एक दो तीन बार टू है, तो एक दो तीन बार टू, फिर एक थ्री आएगा और फिर आएगा वन जीरो वन। इनको मल्टीप्लाई करके हमारा आंसर हमें प्राप्त होगा। टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा thirty two, thirty two into three करोगे आपको मिलेगा ninety six, ninety six into one zero one करना है, ठीक है। Ninety six into one zero one करने का मतलब है नाइन सिक्स शून्य शून्य और नाइन सिक्स। आप सर ये ज्ञान आप कहां से लाए? तो देखो यहां मैंने क्या किया, मैं आपको ये सिखा देता हूं ताकि शॉर्ट ट्रिक कई बार ये आपको भी काम आए, तो कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है। मैंने क्या देखा कि मुझे मल्टीप्लाई करना है 96 और 101 को, है ना, तो वो करने के लिए मैं डायरेक्ट मल्टीप्लाई करने की जगह 96 को मल्टीप्लाई कर रहा हूं 100 प्लस एक से। तो जब 96 को 100 से मल्टीप्लाई करेंगे 9600, आसान मल्टीप्लीकेशन। 96 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो केवल 96, ठीक है। बहुत बेसिक सी ट्रिक है, लेकिन अगर आप में से किसी को समझ नहीं आई तो मैंने आप समझा दिया कि मैंने क्या किया। तो आपका जवाब आया नौ छह नौ छह। कहीं कोई दिक्कत हो तो बिल्कुल बताइएगा। यहां पे आपका यह सवाल समाप्त हो गया, आपने एचसीएफ भी निकाल दिया, एलसीएम भी निकाल दिया। सर ये तो बचपन में पढ़ा था, यहां रिपीट क्यों पढ़ाया जा रहा है? देखो उसके पीछे भी कुछ रीजन है, एक कॉन्सेप्ट है जो कि आपको सिखाने का प्रयास किया जाएगा अभी यहाँ पे। ये हो जाएगी स्क्रीन क्लियर। अगला हम देख लेते हैं क्या है हमारे पास, एग्जाम्पल नंबर एट है। यहाँ पे निकालना है आपको HCF and LCM Of 6, 72 and 120 using prime factorization method. तो यहाँ पे प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड का यूज करके तीन नंबर्स का एचसीएफ और एलसीएम निकालना है। कुछ अलग नहीं है, कुछ टफ नहीं है, बहुत सिंपल सा यहाँ पे कॉन्सेप्ट है। चलिए नंबर्स है आपके 6, 72 एंड 120। 6 के फैक्टर्स 2 इंटू 3, 72 के फैक्टर्स 2 इंटू 2 इंटू, तो ये हो गया कितना, 4 हो गया है ना। 4 से जब आप इसको डिवाइड करोगे तो आपका जवाब आएगा 4 वन जा 4 और 4 एट जा 32, ठीक है। फिर से इसको ब्रेक करोगे तो यहाँ पे आएगा कितना, 4 8 ना 2 1 कितना, नहीं 2, एक काम करो ऐसे निकाल लो, क्या है कि हीरो बनने के चक्कर में जीरो ना आ जाए ना, और क्या हमारा जीरो आएगा तो हमको बहुत दुख होगा भैया। तो ये 18 18, फिर 2 से करेंगे तो यहां पे आएगा कितना, 2 9 जा, फिर 3 से तो 2 into two into two into three into three, two into two into two into three into three, फिर 120, 120 होगा भैया यहाँ पे 2 इंटू 2 इंटू एक और 2 मतलब 8, ठीक है 8, और यहाँ पे हो जाएगा फिर 8 इंटू यहाँ पे 3 इंटू 5, 15 8 जा होता है 120, मेरे को याद है इतना तो, तो उसी का यूज करते हुए हम इसको यहाँ पे सॉल्व कर रहे हैं। चलिए अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे एचसीएफ अलग रंग से लिख देते हैं ताकि हाईलाइट हाईलाइट हो जाए, तो एचसीएफ होगा यहाँ पे कॉमन क्या है सर, सबके पास एक तो 2 है, बहुत बढ़िया, तो एक एचसीएफ आ गया 2, और सर सबके पास 3 भी है। याद है बचपन में ऐसा डायग्राम बनाते थे कि कौन कौन कॉमन है किसके साथ, तो ये हो गया 1 3 6, ठीक है, 2 3 6, पता है बहुत बेसिक मैथमेटिक्स है। अब आते हैं एलसीएम पे। एलसीएम निकालने का क्या नियम है, तो सर एलसीएम निकालने का नियम यह है कि जो हाईएस्ट पावर तीनों में कॉमन हो, है ना, तो यहाँ पे <clears throat> 1 2 3, तो 2 power 3 in two three power two है ना, 3 पावर 2 के साथ सबके पास 3 पावर 2 एटलीस्ट होगा ही होगा, और फिर 5 पावर 1, तो सारे उपलब्ध होने चाहिए, 2 पावर 3, 3 पावर 2 और 5 पावर 1। 2 पावर 3 मतलब हो जाएगा 8, 3 पावर 2 मतलब हो जाएगा 9 और 5 पावर 1, तो 8 into nine into five, nine five forty five, forty five into आठ करेंगे तो कितना होगा, 360 हो जाएगा आपका एलसीएम। क्या लेते हैं हम, हाईएस्ट पावर विच इज उपलब्ध। तो यहां पे देखो 2 पावर 1, 2 पावर 1, यहां पे 2 पावर 3 था तो हमने वो ले लिया, 3 पावर 2 था तो हमने वो ले लिया, और 5 पावर 1। तो सारे फैक्टर्स की जो भी हाईएस्ट पावर है वो हम यहां पे कलेक्ट करके अपना आंसर बताते हैं। तो हमारा एचसीएफ आया 6, एलसीएम आया 360। अब सर आपके मन में यह सवाल जरूर आना चाहिए कि कक्षा 10वीं में आने के बाद नया क्या सीखा, तो वो जो नया जो आप सीखने वाले हो इसी में, इस पूरी कहानी में, वो मैं आपको दे रहा हूं एक छोटा सा होमवर्क। तीन नंबर्स वाला छोड़ दो, आप आ जाओ दो नंबर्स वाले पे, ठीक है। दो नंबर्स वाला ये सवाल या फिर इसका पिछला सवाल, आपको घर पे एक छोटा सा कार्य करना है मेरा, और वो ये चेक करना है कि क्या जो हमारे नंबर्स थे उनका, जैसे ए और बी ये नंबर्स, इनके बीच में और इनके एलसीएम और एचसीएफ, ठीक है, इनके बीच में कुछ कनेक्शन है। ऑब्वियस ही बात है इसी के एलसीएम और एचसीएफ है, पर क्या अगर हम इन दोनों की पेयरिंग कर दें और एलसीएम और एचसीएफ की पेयरिंग कर दें तो क्या इन्हें मल्टीप्लाई, डिवाइड, ऐड, सब्ट्रैक्ट कुछ करने पे हमें सेम रिजल्ट मिलता है। मतलब बेसिकली आपको यह चेक करना है कि क्या a plus B LCM plus HCF के बराबर होता है, या फिर a minus B LCM minus HCF के बराबर होता है, या फिर a into B LCM into HCF के बराबर होता है, या फिर a divide by B LCM divide by HCF के बराबर होता है। कब? जब दो नंबर्स हो। तो ये आपको थोड़ा सा चेक करना है। अगर आपको ये नंबर्स कम पड़े तो अपने घर पे आप कोई भी नॉर्मल दो नंबर्स, छोटे नंबर्स में भी, इसके पिछला वाला जो सवाल था जिसमें नंबर्स बहुत छोटे थे यदि मेरे को याद है तो, हाँ, तो ये सिक्स और ट्वेंटी के बीच में आप चेक कर दो कि इनमें से कौन सा वाला सिद्धांत, कौन सा वाला यहां पे नियम लागू हो रहा है। मतलब क्या ये इसके बराबर है, या फिर ये बराबर है, या फिर ये बराबर है, या फिर ये बराबर है। इन चारों में से कोई एक होगा, पर वो कौन सा होगा ये आपको पता लगाना है। और यही आप दसवीं में सीखते हैं। तो क्लास टेंथ में नया यही आता है कि नंबर्स और उनके एलसीएम और एचसीएफ में क्या कनेक्शन है। समझ में आ गया आपको? कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर, कोई समस्या हो तो बिल्कुल हमें संपर्क करें। यहां पे हमारा यह एग्जाम्पल हो जाता है समाप्त एंड हमारा सेशन भी हो रहा है समाप्त, इसलिए मैंने आपको होमवर्क दिया। होमवर्क क्या है? कोई भी दो नंबर्स लेने हैं, ठीक है, उनका एलसीएम और एचसीएफ निकालना है। उसके बाद उन नंबर्स के बीच में और एलसीएम एचसीएफ के जो पेयर्स हैं इनके बीच में क्या कनेक्शन है, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, इनमें से कौन सा कनेक्शन है वो आपको पता लगाना है। और वो अगर आप पता लगा पाएंगे तो आपका ये चैप्टर लगभग बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट वो दो नंबर का कॉन्सेप्ट है जिसको हम अगले सेशन में चर्चा में लाएंगे। फिलहाल हम चर्चा किस पे कर रहे हैं? फिलहाल हम चर्चा कर रहे हैं कि आप हमारे कंटेंट को, हमारे सारे वीडियोस को कहां पे देख सकते हैं। ये हम इसलिए बता रहे हैं क्योंकि देखो ऐसा बहुत बार होता है कि आपके किसी वीडियो पे कमेंट आता है कि सर आपने ये चैप्टर आधा पढ़ाया, और हम फिर वहां पे दीवार पे अपना सर मार लेते हैं कि यार हमने तो पूरा पढ़ाया था, यूट्यूब ने गायब तो नहीं कर दिया। अब ढूंढो तो हमको तो मिल जाता है क्योंकि हमें तो आदत है ढूंढने की, लेकिन हमारे स्टूडेंट्स का ये जो बहुत सारा समय है वो लग जाता है कि सर सेशंस कहाँ पे कौन से हैं। तो उसका एक रामबाण इलाज, मतलब श्योर शॉर्ट सक्सेस वाला इलाज निकाला है हमने कि आप मैं यूट्यूब चलाना ही बंद कर दो, आप आ जाओ Magnet Brains की वेबसाइट पे।
यहाँ पे वेबसाइट पे हमने सारा कंटेंट आपके लिए क्लासिफाई करके प्रॉपर सीक्वेंशियल ऑर्डर में अरेंज कर दिया है। बस आप वहां से आसानी से अपना सारा कंटेंट पढ़ सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं विभूति मैया की तस्वीर लगी है, इनको नमन कर दीजिए, नमस्ते कर दीजिए, प्रणाम कर दीजिए, आदाब जो भी आप बोलना चाहें बोल सकते हैं। जैसे ही आप ये सारे कंटेंट को देखेंगे, इनमें से किसी को भी वॉच नाउ के टैब पे क्लिक करेंगे तो वो ओपन हो जाएगा और वहां पे सीक्वेंशियल ऑर्डर में चैप्टर वाइज, चैप्टर के अंदर भी सीक्वेंशियल ऑर्डर में आपको सेशंस मिल जाते हैं। ठीक है, जैसा कि आप इनको जब यूज करेंगे तो आप देख पाएंगे। ठीक है, इसी के साथ हम करेंगे यहाँ पे सेशन को एंड। तो Magnet Brains का जो 100% फ्री कोर्स चलता है फ्रॉम किंडरगार्टन टू क्लास ट्वेल्थ, वहां पे हम पढ़ रहे थे कक्षा 10वीं की गणित की एनसीईआरटी, हमारी जो रिस्पेक्टेड एनसीईआरटी जी हैं उनको हम पढ़ रहे थे प्रथम चैप्टर जिसका नाम है real numbers. हमने चैप्टर के कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को समझा, कुछ एग्जाम्पल सॉल्व किए। इसकी अगली कड़ी में, मतलब अगले सेशन में हम एक्सरसाइज 1.2 को अप्रोच करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको देखना मत भूलेगा। अपना ख्याल रखिएगा, सेशन को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड यस बिल्कुल शेयर कीजिएगा। और भी कोई मन की बात हो तो कमेंट में बताइएगा, हम बिल्कुल वार्तालाप करेंगे, आपका ध्यान रखेंगे। अपना ख्याल रखें, अच्छे से पढ़ाई करें, stay home, stay safe, take care, bye, good day, see you soon.